चलो बेटा, जो डाउट है क्वेश्चन पूछना चाहते हो पूछते जाओ।
सर सब में डाउट है।
सब में डाउट है, वाह ये अच्छी बात।
एसिड और
एसिड हैलाइड में है डाउट, क्या है डाउट?
फॉर्म कैसे करना है उसका नाम?
फॉर्म कैसे करना है?
उसका नाम।
बोलोगे कोई कंपाउंड तब तो फॉर्मूला बोलो, फिर समझाएँगे। क्या प्रॉब्लम आया? कुछ प्रॉब्लम यानी सारी ही प्रॉब्लम है। देख लो सर हिला दिया। यार पेन नहीं चलाओगे तो हम क्या करेंगे? देखो कितना अच्छा डाउट पूछे, अब देखो उसके डाउट का जवाब दे रहे हैं। बोलो बेटा जल्दी।
तो जैसे कि कंपाउंड है टर्शरी ब्यूटानॉइल
फिर देखो एक तुम लोग की आदत बड़ी खराब है। एक बच्चा आएगी और नाइन्टी परसेंट आजकल बच्चे क्या है, घर में बैठे सोए सोए ड्रीम बना लेते हैं। आईआईटी क्वालिफाई हो गया, ये हो गया, वही हाल है। हमने कहा था अल्काइल ग्रुप डालना, अब वो कह रही है टर्शियरी ब्यूटाइल स्टाइल को लाइट कैसे लिखेंगे। यार फॉर्मूला लिख के स्ट्रक्चर लिख, हमने बोला था क्या स्ट्रक्चर बनाने के बाद ट्राई करना, ये हमने नहीं बोला कि पहले ही से टर्शियरी लिखना शुरू कर देना, हमें स्ट्रक्चर में बोला था।
तो मैंने भी पूरा वैसे ही किया।
अब जैसे भी किया हो यार, अब हमें नहीं पता, अब चलो बोली हो तो हेल्प कर देते हैं। तो ये हुआ कि अभी पेन चलाने नहीं आया, कहोगे अब तो आईआईटी का क्वेश्चन बनाना शुरू कर दे, अब एक भी क्वेश्चन हमसे छूटे नहीं तो नहीं होगा। हाँ बोलो क्वेश्चन बोलो।
टर्शरी ब्यूटानॉइल क्लोराइड।
टर्शियरी ब्यूटानोइक क्लोराइड नहीं होगा, चलो और बोलो।
तो इसका नाम क्या होगा?
टर्शियरी ब्यूटाइल एसिटाइल क्लोराइड नहीं होगा तो एक दिन और टाइम देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये टर्शियरी ब्यूटाइल एसिटाइल क्लोराइड, हाँ बोलो
सर ईस्टर में डाउट है, मैंने ये वाला कंपाउंड लिखा था तो उसका नाम मैंने और लिखा, अब समझ नहीं आ रहा।
क्या, बोलो बोलो क्या लिखिए
सर मैंने लिखा है प्राइमरी मिथाइल सेकेंडरी प्रोपाइल। अब आगे समझ नहीं आ रहा।
बेटा, सिंपल नाम लिखो, छोड़ दो प्राइमरी सेकेंडरी, वो तो हमने थोड़ा कहा था कार्बन लिखने के लिए, सही है यार। लेफ्ट साइड कितने कार्बन है? तीन है, राइट। तुम कहना चाह रही हो ये, अगर ये लिख दो तो ठीक है, नहीं लिखो तो भी ठीक है। ये सेकेंडरी प्रोपाइल हो गया, अब प्राइमरी इथाइल बोल रहे, राइट, तो ये हो गया। तो तुमको नहीं कुछ समझ में आ रहा है तो इसको बोलो इथाइल ब्यूटानोएट। ये
सर वैसा तो प्राइमरी वाले में उसके बाद क्या होगा?
कुछ भी लिख दो, वैलेंसी कुछ क्या लिखना चाह रहे हो, पेन तो चलाओ, कुछ भी बोलो। आज तो, तो पेन चलाने का फ्री का आदत नहीं बना। कार्बन की वैलेंसी चार से कम नहीं होगा। बोलो, ऐसे ही बोलो, हम लिखते हैं तुम्हारे भाषा में हम लिखते हैं।
वो कर सके
अरे बेटा जैसे सॉरी ये लिख दिया, क्या लिख दूं इधर, कुछ भी बोलो यार, टर्शियरी जो भी चीज बोलना है तो प्रोपाइल लिख दो। इधर कर दियो सर हमको लिखना है सेकेंडरी, सेकेंडरी टर्शियरी जो भी लिखना है, नहीं कुछ समझ में आ रहा था सी फाइव है चले, मैं नहीं तो गेम की तरह खेलना है। दिमाग लगाओगे तो नहीं होगा, दिमाग लगाओगे तो डरोगे। पहली बार जो क्रिकेट देखते होगे, आजकल 90% क्रिकेट आता नहीं है खेलने, या वो अलग बात है, लेकिन देखेंगे जरूर कि इस बॉल पे छक्का लगा देंगे, और जब एक्चुअली बैट पकड़ोगे तो पता चलेगा कि क्या क्या प्रॉब्लम होता है। पहले तो सोचोगे सर बचाए, शरीर बचाए, वही खेल है इसमें। हम तो कह रहे गलती करो, गलत करने का भी एक डिसिप्लिन होता है। ये थोड़े लिख दोगे सी फाइव एच नाइन, अगर ये लिखोगे तो मेजर प्रॉब्लम है। क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन यही है कि लिखेंगे नहीं समझ जाएँगे, राइट? अरे हाँ सर, तो बिना लिखे नहीं होगा। साइंस का मतलब है राइटिंग, बिना लिखे नहीं होगा। गलत लिखो, गलत के लिए कभी नहीं डांटेंगे। अब बिना लिखे बैठोगे, चलो हम आज रिएक्शन शुरू करें, कहोगे सर टाइम नहीं मिला तो उसके लिए भी हम हेल्प करेंगे। बोलो क्वेश्चन नेक्स्ट। प्रॉब्लम सबको एक ही है, राइटिंग बिना किए समझ जाए, राइट? थोड़ा लिखे ज्यादा समझे, और यहाँ है कि ज्यादा लिखोगे तब समझोगे। बोलो
टर्शरी टर्शरी
तो क्या हो गया इसमें प्रॉब्लम?
सही है।
हाँ तो डर बना हुआ है एकदम। टर्शियरी ब्यूटाइल क्लोराइड बोला, अब नहीं पूछ रहे हैं, टाइम वेस्ट करने के लिए क्या जाए, ये हो गया। यही पूछ रहे थे, इसको स्ट्रक्चर बना दोगे, हम थोड़ा कंडेंस लिख दे रहे हैं। इधर से क्वेश्चन पूछो, नो होमवर्क, सारे नहीं किए हो, राइट, ये अच्छी बात बोली।
तो टर्शियरी ब्यूटाइल
एमाइन, राइट, तो इसको एन एच टू कर दो। चलो कोई बात नहीं, अच्छा हुआ कि कुछ क्वेश्चन तो पूछ रहे थे, एक ही बार बोले हो इसलिए प्राइमरी एमीन है, टर्शियरी कार्बन है। और बोलो,
अमाइड के लिए एसिड अमाइड होगा,
एमाइड बोली हो कि एमाइन बोली हो?
अमाइन बोला था, अब अमाइड कहते हैं।
नहीं समझे, फिर से बोलो।
तो ये तो अमाइन ही था।
राइट,
और पर अब पूछ रही हूँ एसिटामाइड आ जाता है ना अमाइड के साथ।
हाँ हाँ। टर्शियरी ब्यूटाइल एसिटामाइड। बेटा अभी नहीं समझ में आ रहा था, सीधे लिख दो पेंटाइल एमाइड, पेंटनामाइड, सॉरी।
Is compounded tertiary butyl tertiary pentyl ketone.
हाँ।
Sir इसका नॉर्मल आईयूपैक नेम एक बार
काहे के आईपैक नेम? अभी एबीसीडी आता नहीं है, जेड पे पहुँच जाओ। देख रहे हो?
सर आईयूपैक नेम तो आपने कराया।
ये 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 एडवांस है,
आईयूपैक तो आपने कराया।
नहीं कराया है। उसको पोजीशन तुम कह रहे हो, वो तो सिंगल कंपाउंड का आई पर करा दिया, मल्टीपल का थोड़े कराए हैं अभी। देख रहे हो, एक बोल रहा है पेन ही नहीं चलाए, एक बोल रहा है रिलैक्स थे, एक बोल रहा है पहली बार समझ में आ रहा है, एक कह रहा है टर्शियरी अभी लिखने नहीं आ रहा है, एक कह रहा है कि नहीं हम तो सब कुछ समझ गए, नहीं कुछ नहीं लिखेंगे। अभी जितना एक दो क्लास कर रहे वो करोगे तब केवल बोलो कि सर होमवर्क हुआ है नहीं हुआ है, that's all. और उसमें जो डाउट है सो पूछो। यही की थी कि आज टर्शियरी करा दिए, सारे उलझ गए, अब टर्शियरी के पीछे पड़ गया, सेकेंडरी के पीछे। आज अगर आइसो नहीं हो करा दे तो और टेंशन हो जाएगा। तो ये कह रहा है पोजीशन करा दो अब। अरे मेरी मे, मेरी प्रॉब्लम है, हम तो खुद चाह रहे थे। देख रहे हो अब सर हिला दिया, वो कह रहे नहीं किए हैं, तुम थोड़ा थोड़ा किए हो, वो कह रहा है डिफेक्ट में आ गया, वो कह रहे कंफ्यूज हो गए। सबकी लैंग्वेज सुनो, एक लैंग्वेज क्या हुआ, होमवर्क हुआ नहीं हुआ, डाउट है, थोड़ा बहुत किया, राइट। थोड़ा बहुत का क्या मतलब होता है? Twenty percent, thirty percent, eighty percent, twenty percent. देखो समझ में आ रहा है, सबको एनालाइज करके समझा देंगे। और ट्वेंटी परसेंट का मतलब समझ में आ गया, ना ना बोल सकते हैं ना हाँ बोल सकते हैं। डाउट पूछो अपना।
Sir tertiary butyl tertiary octanoate.
Octanoate, गुस्सा क्यों कर रहे हो? देखो सीधे ऑक्टा पर जाएँगे तो प्रॉब्लम होगी। टर्शियरी ब्यूटाइल, चलो क्या बोले हो, tertiary butyl octanoate.
Sir tertiary butyl tertiary octanoate.
Tertiary butyl पहले लिख देने दो, और उधर जो भी करना है वो आईपक में होगा। ये टर्शियरी ब्यूटाइल हो गया, octanoate C seven H thirty, sorry fifty हो गया।
नहीं सर इससे पहले टर्शियरी है।
अरे यार छोड़ो तो उसको, तो टर्शियरी ऑक्टाइल एसीटेट बोलना होगा, इसीलिए तुम तुमसे ज्यादा इसमें अब देख रहे हो सब टर्शियरी के पीछे पड़ गया है, आँख दूर कर कि नहीं अब करेंगे तो वही करेंगे। हम कहते हैं स्ट्रक्चर बना के करोगे, चलो कोई बात नहीं। डाउट बोलते जाओ यार, जल्दी पाँच मिनट कर दे रहे तब उसके बाद चार्ट बनवाएँगे। चलो थोड़ा पेन तो चल रहा है, बोली ना कि सर ट्वेंटी परसेंट की है, अब वो ट्वेंटी परसेंट में कितना परसेंट है वो अलग प्रॉब्लम है, और किस तरह का है, माइंड गेम है, कंसेप्ट गेम है कि सर का प्रॉब्लम गेम है, वो अलग प्रॉब्लम है, वो इंटरनल है, वो जब देखेंगे तब पता चलेगा। बोलो बेटा, क्वेश्चन पूछते जाओ जल्दी जल्दी यार। बैठ गया चुपचाप, बोलो तो क्वेश्चन, या तो तुम तो सोच रहे हो सब समझ गए, ये भी एक प्रॉब्लम है। बोलो।
सेकेंडरी आएगा।
देखो जी सेकेंडरी आएगा, प्राइमरी आएगा। और बोलो, लास्ट इंप्रूवमेंट तो हुआ था, कितना परसेंट होमवर्क हुआ है, सही बताना बेटा। क्या इसका मतलब क्या होता है यार, मुँह से क्या करते रहते हो है? ये नहीं किया, ये किया, ये क्या होता है? हाँ टोटल नहीं किए, चलो अब कल हुआ था इसलिए थोड़ा सा माफ, नेक्स्ट वीक में नहीं माफ करेंगे, क्लास से बाहर कर देंगे, ध्यान रखना, हम नहीं एक्सक्यूज सुनेंगे। तो पता तो चलेगा कि इस बैच में जो बैठा है वो कितना लेवल ऊपर गया। देख रहे हो कैसे क्वेश्चन पूछ रहा है, जल्दी से पोजीशन कराओ। तुम्हारे क्लास में डिफरेंस फैक्टर आ रहे हैं और तुम कहोगे हम करेंगे नहीं, अलग अलग थोड़े हम क्लास लेंगे, पोजीशन आज करा देंगे तो और नया चीज आ जाएगा। वो कह रहा है कि टर्शियरी ऑक्टानोएट कराओ।
नहीं सर, मैं कह नहीं करा दीजिए, आप अपने हिसाब से कराइए।
नहीं बेटा, मैं अपने हिसाब से ही कराऊँगा, तुम्हारा फ्रेंड है ना, सुन रहे हो, कह रहे कुछ नहीं किए, कर लो सर, क्या कर लोगे, जवाब दो। ट्वेल्थ का बच्चा है, आराम से कहे लिखो बेटा, बोलो, समझाया नहीं समझाई? समझा दिया, सही समझाए, राइट, यही, यही चीज चाहिए। थोड़ा कंफ्यूज हो गया, हेल्प कर दिया, और डाउट है पूछते जाओ, नहीं है वही सोच रहे पेन और चलाना शुरू करे कि तुम झूठ को दूर करे, बहुत सारे प्रॉब्लम है। अपना भी डाउट पूछो। हो गया, कुछ चेंजिंग लग रहा है अब? अब काफी चेंजिंग लग रहा होगा, समझ भी आ रहा है। अब कह रहा है पास आ जाओ, तुम पास, तुम आ जाओ, चलो मार्कर पकड़ो, बोर्ड पर लिखो क्या लिखो, नहीं क्या पूछना
यही। मैं कह रहा हूँ कि सही बना।
सही बना होगा यार, गलत क्यों होगा जब वैलेंसी पता है तो सही है, नाम लिखोगे तब पता चलेगा।
सही है।
हाँ स्ट्रक्चर सही है,
रॉन्ग तो नहीं है।
नहीं, राइट, खुश हो गया।
गलत होगा तो मेरी गलती है, तुम्हारी तो है ही नहीं, कम से कम पेन तो चलाया, उसके बाद गलती होगी तो मेरी है। वैलेंसी सबका सही लिखो, इसलिए सही है। अब नाम प्रॉब्लम है कि टर्शियरी लिखे सेकेंडरी, उसी के लिए तो लड़ाई हो रही है। कि पहली बार देखा अच्छा टर्शियरी सेकेंडरी भी हम लिख सकते हैं, अब ज़्यादा एक्साइटेशन है। अभी हम कहें आराम से करना था, एकदम एक्साइटेशन ज़्यादा है। चलो जी, अब दो लेवल में क्लास सोच रहा है, एक रिएक्शन क्लास, लेकिन अभी पकड़ में नहीं आ रहा है कौन कितना झूठ बोल रहा है, इसलिए क्वेश्चन भी नहीं पूछना है, समझ लेना है। जैसे कितना अच्छा सही बोली ट्वेंटी परसेंट, अब ट्वेंटी परसेंट से हम एनालाइज कर रहे हैं क्या की होगी। बेटा डाउट हुआ, टाइम नहीं मिला, अच्छा घर पे नहीं थी, राइट, अच्छा अच्छा, नहीं जो भी हो रजिस्टर तो तुम्हारे साथ ही था, किताब की जरूरतें नहीं थी, वो तो खेलना था कहीं भी बैठकर, जैसे मैं मोबाइल पर खेलते वैसे ही खेलना था, पढ़ना रहा था तो प्रॉब्लम था, कहते कि दस रिएक्शन रट के आना तो प्रॉब्लम था, ये तो कहीं बैठ के खेलना है, देख इसलिए पूछे कि हेल्प करो, तो कंफ्यूज क्यों थे वहाँ पर जहाँ पे हेल्प की है?
वहाँ पे सेकेंडरी और वो है तो सिंगल है उसमें ऐसा।
अच्छा अच्छा राइट,
Sir secondary propyl tertiary butyl acetate
अच्छा एक और right, ये टर्शियरी ब्यूटाइल है, नहीं कुछ समझ में आ रहा है, क्या बोली हो सेकेंडरी प्रोपाइल, तो ये
second secondary propyl tertiary butyl acetate.
Right, तो ये हो गया, ठीक है। अब इसका एप्लीकेशन समझाने के आज शुरू कर रहे हैं, दो चीज आज करेंगे, एक चार्ट बनवाएँगे, एक सबको पता तो चले कि करना कितना जरूरी है, एक रिएक्शन भी शुरू कर दे रहे हैं, तब तब डिफरेंसेज लगेगा कि पढ़ना बहुत जरूरी है। उसको हम लोग लेवल ए वन कहते हैं कि सबको जानना जरूरी है। इसके बाद तो हंड्रेड परसेंट पकड़े जाओगे कौन कितना झूठ बोल रहा है। झूठ का मतलब होमवर्क बिना किए कहोगे कर लिया, तुम सोचोगे नहीं सर तो देख ही नहीं रहे हैं, ये नहीं तुमको पता है बिना देखे हमको सब पता चल रहा है। ठीक है, क्वेश्चन पूछ रहा है जी, लेट से आए हो तो पहले रिलैक्स हो जाओ, टाइम से लेकिन सब पहुंचो यार, हमसे तो ठीक है।
सर मैं ऑनलाइन
अच्छा ऑनलाइन था वो, चलो बोलो डाउट बोलो।
जल्दी पूछना है तो क्वेश्चन पूछना नहीं पूछना है, राइट। चलो अब आगे सबके लिए पेन चलाना शुरू करने जा रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज शुरू कर रहे हैं। अभी तीन जोन शुरू करेंगे, एक जोन में रिएक्शन, एक जोन में नेमिंग, जिसको तुम लोग बड़ा आईयूपैक नेम शुरू से रटते रहते हो, सबको आता है, आई पता तो चल गया, अभी आईयूपैक नेम हम करा ही नहीं रहे, सिंपल नेमिंग कराया है। आईयूपैक का मतलब हो गया position, functional types of isomerism है, वो अलग प्रॉब्लम है। तो रिएक्शन लिखना शुरू कर रहे हैं क्योंकि बोर्ड में मैक्सिमम टू थ्री कार्बन आता है, और तीसरा होगा मैकेनिज्म। तो तीन रास्ते से चलेंगे। फर्स्ट रास्ता देखेंगे कैसे क्या हो रहा है, तो फर्स्ट रिएक्शन से ही शुरू कर रहे हैं। जो आया है होमवर्क अच्छा तरह से करके उसको तो पता चले कि इसका फायदा क्या हुआ, जो नहीं किया है उसको पता चले कि नेक्स्ट क्लास में करके बैठे। बात समझ में आ रहा है सबको, एनालाइज समझ में आएगा तो कहेगा, चलो ये जोन तो खत्म हो गया, लेकिन हर जगह हर चीज की जरूरत पड़ेगी, इसीलिए सबको प्यार से डांट के जैसे भी कर रहे कर लो यहाँ तक, तब एक्चुअल केमिस्ट्री समझोगे। चलो जी, write down important rules of reaction.
EQ होगा। फिर थर्ड रिएक्शन एक बार बता दीजिए क्या
एक मिनट रुको यार, एक सेकंड पेशेंस नहीं रहता यार, हमको भी लिखने में कहीं एक तो नया कंसेप्ट है मार्कर का, पेन खिंच जा रहा है, हमको भी सीखना पड़ रहा है तुम्हारे जैसा। अब बोलो क्या बोलना चाहते।
थर्ड रिएक्शन एक बार बता दीजिए क्या लिखा है।
अच्छा, थर्ड में इसका मतलब होता है नेसेंट ऑक्सीडेशन। नेसेंट ऑक्सीजन का मतलब होता है ऑक्सीडेशन, तो एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। हाँ, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर ओ है, राइट। ये लोग रिडॉक्स भी नहीं किया है आराम से। और reagent K two C R two O seven oblique H plus या H two S O four लिख दो। पोटासियम डाइक्रोमेट है, ये ऑक्सीडेशन का रिएजेंट है, बार बार आएगा। पहला जो बोले हो सी एल टू you भी लिखो या एच न्यू लिखो, या वर्ड में लिख दो प्रेजेंस ऑफ लाइट। ये सब अभी इलेवेंथ का ही रिएक्शन करा रहे हैं। चलो, और सेकंड में है एक्वस के ओ एच। एक्वस का मतलब होता है वाटर। सेकंड में R C H two O H alcohol. जहां भी कंफ्यूजन है क्वेश्चन पूछोगे।
तो सेवन
R O H P C L five phosphorus pentachloride. Fifth में B R two oblique K O H, B R two oblique K O H.
Eight वाला
Sodium और dry ether, D dot E, dry ether. Dry ether कहते हैं इथॉक्सी इथेन को। ये इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा, नीचे लिखना चाहते हो तो वुर्ट्ज रिएक्शन है, ये भी लिख देते हैं। लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसके बाय नेम रिएक्शन भी जानना आगे चल के जरूरत है।
कोई भी पॉइंट पे कंफ्यूजन है बोलोगे, बस सबसे इंपॉर्टेंट है ये। हो गया, आराम से देख लो, कोई रिएजेंट गलत मत लिखना, दो बार चार बार पूछना है पूछ लेना, कि जैसे पेज सेव उसके बाद कहोगे सर ये लिख दिया, एक्वस के जगह अल्कोहलिक लिख दिया।
फिफ्थ वाला कौन सा?
फिफ्थ वाला B R two K O H, Hofmann bromide reaction, step down reaction, अब उस पर भी आ रहे हैं, धीरे धीरे डिस्कस करेंगे।
reaction
बोलो बेटा एक सेकंड है। थर्ड के नीचे K two C R two O seven oblique H plus, ये कैटलिस्ट का काम करता है। H two S O four करो, कोई भी एसिड ले लेंगे, इसलिए एच प्लस लिख दिया है। आगे मैकेनिज्म में हर चीज का कंसेप्ट हो जाएगा। दिख रहा है सारे।
तो सेवन के आगे के ऊपर क्या था?
सेवेंथ के पीसीएल फाइव, थोड़ा गलत लिखा गया है, ऊपर लिख दे क्या, दो बार लिखेंगे तो वो भी प्रॉब्लम हो जाएगा। चलो पूछ लो रहे हो तो अच्छी बात है, हो गया। चलो अब जिसको समझ में आ गया वो अच्छी बात है, जिसको नहीं समझ में आया क्वेश्चन पूछोगे। आर का मतलब लिख लो alkyl group, aryl group, cyclic group, मतलब एरोमेटिक भी है, साइक्लिक भी है, एलिसाइक्लिक भी है, एलिफेटिक भी है। आगे चल के मत बोलना आर है क्या।
अल्काइल के बच्चे।
अल्काइल, एराइल, साइक्लिक, एलिफेटिक। अभी नहीं कुछ जान रहे हो तो एलिफेटिक कराया है तो एलिफेटिक जानो, क्योंकि आगे एरोमेटिक में भी डालेंगे इसको। जैसे हम लोग देखो जी पूरे इंडिया में क्लास लेते हैं, खासकर चलो तो सर से रिलेशन था इसलिए जो बैच जहां दो पाँच सौ हजार बच्चे होते हैं फिल्ट्रेट करके वहां पर जिसको हम लोग वहां के बच्चे टॉप रिजल्ट तो बच्चे ही देते हैं। अब देख रहे हो तुम लोग झूठ भी बोल रहे हो, ट्वेल्थ में आकर किए हैं नहीं किए हैं, मतलब हम ही को मैनेज कर दे रहे हो। हम कहे चलो थोड़ा आगे बढ़ा दो तब इनको पता चलेगा। हम लोग पूरे इंडिया में दो आदमी इनऑर्गेनिक पढ़ाने वाले आईआईटी के नहीं, बाकी नहीं कोई पढ़ाता है, सब लोग रिएक्शन रटवा दो, देखे होगे तुम लोग भी सीनियर से पूछ ले रहे। तो प्रॉब्लम क्या है? अब इसको हम कहें कि हम बहुत अच्छा ऑर्गेनिक कुछ नहीं हम पढ़ाते हैं, वो तो खेल देख ही रहे हो तुम करोगे इसी में कुछ बच्चे बहुत अच्छे निकल जाएंगे और कुछ रह जाएंगे नीचे। अब बाद में सोचेंगे अब सीरियस हो, जब तक सीरियस होगा कहानी खत्म हो चुका।
अब देख रहे हो कोई पोजीशन के लिए पीछे पड़ा हुआ है, कोई किसी के लिए, तो हम भी थोड़े रुकेंगे। आज रिएक्शन शुरू कर दिया, अब सबका कैरेक्टर पता चलेगा हमें। अभी थोड़े बोलोगे कि सर ये प्रॉब्लम है, सब कुछ कोई नेमिंग में प्रॉब्लम नहीं है, सब फंक्शनल ग्रुप करा चुके हैं, ये तो दिख रहा होगा। और थोड़ा बहुत जो ईस्टर बोला है इसलिए उसको फैमिली को नहीं छुए हैं। एक वीक कुछ कुछ बच्चे बोल दिए तो सोचे एक बार और टाइम दे देते हैं। आठ स्टेप में बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ प्रॉब्लम है। पहले तो लिखोगे, पहले राइटिंग सिखा रहे हैं, तब उसके बाद डिसिप्लिन। देखो जी, आर के जगह अल्काइल ग्रुप है, C H three C H three, compound का नाम क्या हो गया? इथेन। दिख रहा है? तो direct C two H six भी लिख सकते थे। आज इसको नहीं समझ में आएगा वो C H three C H three लिखेगा। तो दो कैरेक्टर हो गया। दस सेकेंड टाइम वेस्ट होगा, दस दस सेकेंड सोच लो आगे क्या होगा। ऐसे हजार बार लिखना होगा तो दस से मल्टीप्लाई कर दो, फिर उसको मिनट्स में बदलो, फिर आवर्स में बदलो, फिर टाइम मैनेजमेंट में बदलो, देखो कितना वेस्ट टाइम होता है। लेकिन अभी नहीं कुछ समझ में आ रहा था एज it is. Conversion तो देखा होगा इलेवेंथ क्लास में, कन्वर्जन नाम सुने हो?
हाइड्रोकार्बन
अरे यार अब कन्वर्जन बोल रहा है तो हाइड्रोकार्बन बोल रहा है।
तो उसमें था
हाँ तो बोलोगे हाँ सर नाम सुना है, क्या मतलब होता है?
कंपाउंड को दूसरे।
हाँ उसको हम आगे चल के रोड मैप लिखवाएँगे। जैसे घर से आप अलग अलग जगह से तुम लोग आए हो, कोई दो किलोमीटर, कोई ढाई किलोमीटर, कोई तीस किलोमीटर, लेकिन सबको बेनिफिट यहाँ पर एक ही जैसा मिल रहा है। ये थोड़े होगा कि जो दो किलोमीटर से आया है उसको कम बेनिफिट, जो ज्यादा दूर से आया ज्यादा, ऐसा तो है नहीं। तो इस रोड मैप में पहले तो क्या करो, चेन बनाना है आठ स्टेप का, और सबका कॉमन नेम लिख दिया जाए। जैसे एक स्टेप हम लिख रहे हैं, जैसे यहाँ से चले C L two H new, H new या यू भी कुछ भी लिखो, C L aqueous K H C two H five O H, ऐसे चेन बनाते चलो, eight step, write down. Help लेके करना, मिनिमम हेल्प, ज्यादा अपना दिमाग लगाना। यही चेन बनाते चलो कन्वर्जन टाइप से, जिसको नहीं समझ में आएगा पूछोगे, इसीलिए दो स्टेप हम लिख दिए। लिखने के बाद सबका कॉमन नेम लिखना या ट्रेवल नेम, तो सबके रजिस्टर में लिखा हुआ है, यहीं से कर रहे हैं। ये मत सोचना कि बोर्ड पे देखना, देखना है देखो, अपने रजिस्टर से भी देख सकते हो, बोर्ड पे भी देख सकते हो। कहीं बोर्ड पर दो मिनट के बाद तो मिट जाएगा टोटल।
अब सबको पेन चलाने समझ में आ जाएगा कि क्या ज़रूरत पड़ती है। मोर राइटिंग मोर कंसेप्ट का मतलब क्या होता है। रिएजेंट गलत मत लिखना। दूसरी पॉइंट, ज़्यादा नहीं हेल्प लेना है। एक बार देख लो, चलते जाओ। जिसको नीचे जगह ना हो टर्न कर जाना, फिर अपवर्ड्स, मर्ज़ी तुम्हारी। लास्ट तक पहुँच जाओ, दस परसेंट। और जिसको डाउट हो क्वेश्चन पूछ बोलते जाओगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस कर रहे हैं। ये सब चीज तुमको नहीं कोई गाइड करेगा। 200, 400, 500, 1000 रिएक्शन याद करवा देगा, डिसिप्लिन नहीं समझाने जाएगा कि क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है। चलो देखते तो भी रहे कि किसी को डाउट तो नहीं हो रहा है, बोलेगा नहीं। कटिंग क्यों कर दिए यार, एक तो टाइम नहीं है बेटा, सबका नाम लिख दो।
सर एक स्किप में
राइट, बहुत अच्छा, एकदम सही किया, एक्सेलेंट बेटा। कॉमन नेम या ट्रेबल नेम, आईपैक नेम नहीं लिखना है, बहुत सही। क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम बोलो बेटा। चेन तो यहाँ बनाए बनाए, इसी से देख के बनाते चलो। अब तो खुल के प्रॉब्लम आएगा, कौन कौन होमवर्क किया है, नहीं किया है, प्रॉब्लम है नहीं है। राइट, एक्सेलेंट बेटा। सबका नाम लिख दो, कॉमन या ट्रेबल। ट्रेबल जिसका नाम होगा ट्रेबल लिखना, कॉमन होगा तो कॉमन लिखना। आईपैक नहीं लिखना है, स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड। लिख दिए, सबका नाम लिखो। थोड़ा जल्दी जल्दी करो बेटा, बहुत कुछ सिखाना है। चलो ये अच्छी बात है, खुद पेन चलना शुरू हुआ है थोड़ा। ये समझ गए, इसके बाद ऑर्गेनिक में कुछ नहीं पढ़ना है, माइंड गेम है केवल। क्या हो गया तुमको, प्रॉब्लम है?
आई ड्रॉप चाहिए? हाँ कोई प्रॉब्लम है? नहीं, ड्रॉप रखे हुए हैं, दिक्कत हो क्या प्रॉब्लम है? पेन है? चेन तो बनाओ यार आगे, कॉपी तो करो। हैं? कहाँ कर लिया? अरे यार कहाँ, इसको थोड़े कॉपी कहते हैं, ये नीचे वाले को कहते हैं। बड़ी समस्या है लोगों को। हाँ जी बोलो, बोल। कॉमन और ट्रेबल भी लिख ली, जिसका ट्रेबल है तो ट्रेबल लिखना। राइट, बोलो बेटा। दो दो ग्रुप है,
अच्छा नहीं एक ही है एक ही है याद आ गया।
याद आ गया। चलो बोलो बेटा, देखें देखिए अब इसके बाद जो प्रॉब्लम होगा, राइट, फिर क्लोरोइथेन लिख दी, क्लोरोइथेन आईपैक नेम है, चलो गलत नहीं है।
इथेन क्लोराइड
इथेनॉल भी लिख दी, ये आईपैक नेम है। स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड किया था, ये आदत खराब है। इथेनोइक एसिड लिख दी, इस मतलब कुछ हम बोले कुछ, सुने कुछ, राइटिंग कुछ और।
अच्छा भी
देखो चेन हमने बना दिया है, चेक कर लोगे साइक्लिक में कैसे घूम गए, जहाँ से शुरू किए थे वहीं पहुँच गए। हाँ हमारे पास थोड़ा स्पेस कम था, फिर वहीं पहुँचा दिया, अदरवाइज स्ट्रेट भी लिख सकते।
सर एथेनॉल एसीटोन
नहीं यार फिर मजाक कर रहे हो, समझाओ क्या।
सर मैं, मैंने इथेनॉल लिख दिया था।
नहीं नहीं वो कह रहा है एसीटॉल होगा, यही तो बोल रहे हो। अब देखो ऐसे गुस्सा के बोले, उसको समझाओ, होगा नहीं होगा, होगा तो क्यों, नहीं होगा तो क्यों, इतना समझाना है।
दिमाग में नहीं आया।
अच्छा नहीं आ रहा है, राइट, ये बोल देते कि हम भी नहीं समझ पा रहे हैं, हेल्प करो। अब कह रहे अब सुनने दो हमको भी, सुन पीछे सुनाओ जी।
इथेनॉल को एसीटॉल लिख सकते एसीटॉल इथेनॉल सर O H कौन क्या है?
देखो पूरी कहानी कर रहा है, मतलब एक सेकंड में समझाना था, समझ में आया? समझाया सो नहीं। लास्ट वाले समझाओ। पूछ रहा है C two H five O A का एसिटॉल लिखेंगे, राइट? लिखेंगे तो क्यों, नहीं लिखेंगे तो क्यों? हेल्प करो जी तुम वो तो देखते रहो इन पूरा पक।
सर वो आईपैक नहीं होगा ना कॉमन
अरे बेटा ट्रेवल नेम बोल रहा है कि लिखे नहीं लिखे, हाँ नहीं पता, इसलिए होमवर्क नहीं करोगे तो पता चलेगा कहाँ से।
कॉमन।
सौ बार बोले थे कि विदाउट कार्बन में ट्रेबल नेम नहीं होता है, फिर कह रहा है हाँ। देख रहे हो तुम्हारे साथ तो सब पकड़े गए। कॉमन नेम बोल रहा है, एसिटॉल बोल रहा है, कोई एसिटॉल कंपाउंड ही नहीं होता है। अच्छा सुना नहीं, हमने सुनाया भी करा है, नहीं सुना। एसिटॉल नहीं बोला था, अच्छा नहीं बोला था तो बोला। फिर से कह रहा है विदाउट कार्बन वाले का ट्रेबल नेम नहीं होता है। अभी दो चार क्लास के बाद इसीलिए बोले हैं कि ट्रेबल नेम जरूर लिखना, पता था ये। ये लिख रही है इथेनॉल, हम कहे कि इथाइल अल्कोहल लिख रहे थे इथेनॉल, एसिटिक एसिड लिख रहा था इथेनोइक एसिड। फिर कहे कि आपको सर क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम यही है कि देखिए ना, एक बच्चा बोल ही दिया कि एसिटॉल, कहे दूसरा कोई समझाओ तो सब कंफ्यूज कर दिया। चलो जी आप देखोगे हम नेमिंग पूछने जा रहे हैं। क्या आप पहले प्रॉब्लम अपनी अपनी बोल लो यार, लिखने में कॉपी करने में भी प्रॉब्लम है, जिसको प्रॉब्लम है वो कुछ भी अब हाथ उठाओ बोलो। एक क्वेश्चन अच्छा पूछा एसिटॉल, अब इसे फायदा उठा लेना कि लाइफ में फिर गलती मत कर देना। तुम तो नहीं करोगे, बाकी देखोगे फिर पूछेगा, फिर कहेगा acetyl chloride C two H five C L, देखोगे। बोलो बेटा क्या प्रॉब्लम है? तुम तो एक घंटा से लेफ्ट राइट कर रहे हो यार, यानी नेमिंग नहीं किया है होमवर्क। इसीलिए आज थोड़ा सा एडवांस किए हैं कि अब खुल के प्रॉब्लम आएगा और रिस्ट्रिक्शन लगा देंगे, कॉमन लिखो, ट्रेबल लिखो, आईपैक लिखो। लास्ट क्या प्रॉब्लम है बोलोगे, हेल्प करो। अच्छा नेमिंग अब कर रहे हो, राइट, कर लो बेटा।
जिसको जो प्रॉब्लम है बोलते जाओगे आप। अब देख रहे हो नेमिंग में भी लड़ाई हो रही है, सब में डाउट है। चार्ट बना वो पीछे देखो, तो एक चेन बनाने में घंटों लग गया, आठ स्टेप लिखना है, नाम बोल दिया तो और प्रॉब्लम। इथाइल अल्कोहल बोल दिए ना तो दो, दो चार से पूछना पड़ता, और सुनते ही लगेगा कि ये तो जानते हैं। वही तो लड़ाई हो रही थी, वो एसिटाइल अल्कोहल एसिटॉल शायद बोल रहा हो गया, शुरू करे problem. Ethane C L two H new, common name क्या लिखे हो? First step C L two H new, क्या प्रोडक्ट बना है? अरे यार नाम बोल रहा है, हम सी एच थ्री थोड़े पूछ रहे हैं, राइट। उसका आईपैक नेम, राइट। तो ऐसे लगता है सो के उठे हो, क्लोरो पता नहीं। एक्वस के ओ एच, ये बोलोगे लास्ट बेंच, एक्वस के ओ एच,
Sir C H three C H two O H.
ये प्रॉब्लम है, बोलो। राइट, इथाइल अल्कोहल
तो उसको ऐसे आते हैं।
देख लो, आ गया, आ गया क्वेश्चन देख लो। वही ना, बच्चे सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। आधे घंटे उस पर रिसर्च हुआ, यही क्वेश्चन वो बोला था, कहे थे कि एक दो दिन के बाद फिर आएगा क्वेश्चन, तो तुरंत आ गया एसिटाइल अल्कोहल। मतलब यहाँ आदत है क्या न्यूक्लियर है, हम ही केवल समझेंगे, दूसरे को समझने नहीं देंगे। ये क्वेश्चन पूछा, सबसे पूछते गए, अब सुनाई दिया एथाइल अल्कोहल, नहीं सुनाई दिया, ऑक्सीडेशन क्या बना, कॉमन नेम बोलो या ट्रेबल नेम, लास्ट बेंच बोलो। एक ही नाम बोल रहा है, ट्रेबल नेम पूछ रहे हैं तो ट्रेबल बोलो। अच्छा दोनों पूछ दिया था, राइट। क्या होगा ट्रेबल नेम? ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन के बाद जो प्रोडक्ट बना है उसका नाम बोलना है, ट्रेबल नेम।
ठीक। हाँ राइट। हेल्प या सेल्फ? हाँ जी, सेल्फ बोले हो या हेल्प से बोले हो? तो ये, ये तो पीछे मुड़ी हुई थी, चलो। उसके बाद अमोनिया और हीट ट्रेबल नेम सुनते जाओगे, ये मत सोचना कि ये बोल रहा है, सबसे पूछ रहे हैं। बोलो बेटा, अमोनिया और हीट, वो सुना वही बोलना है, दिमाग खराब है।
आपने ना बड़ा
तो तुम सुनो, ये तो और मजाक है। अरे यार कोई नेम तो बोलो यार, ये तो बड़ी यूनिक बैच है। तब C H three N H two, अभी अमोनिया हीट है, क्या बना बेटा? एसिटामाइड। अब बोलो मिथाइल एमीन सही है कि एस्टामाइड सही है? क्या सही है, एस्टामाइड या मिथाइल एमीन? अब देख लो।
Sir methyl formide.
No बेटा, एसिटामाइड सही बोली है। आईपैक नेम बोलो, ऑनलाइन वाले बच्चे बोलो आईपैक नेम एस्टामाइड का। बोलो जी आगे, बेंच पे खड़ा कर देंगे, दिमाग खराब है। होमवर्क नहीं किए हो, पहली क्लास है, वाह। बोलो जी एस्टामाइड का आईपैक नेम देख रहे हो, एक इथेनामाइड। इतना देर सो के क्यों बोल रहे हो? मैं तो घर पे फिर से प्रैक्टिस करना। आप दे रहे हैं क्वेश्चन इस पर, सही बोला इथेनामाइड या एस्टामाइड? पूछो डाउट, अब डाउट नहीं पूछेंगे। इतना जोर जोर से चिल्ला रही थी मिथाइल एमीन, ये बोली इथेनामाइड, दिखाई दिया या नहीं दिया? B R two K O H, इसको बोलो B R two K O H, right. IUPAC name है, hello, methyl amine IUPAC name, IUPAC name methanamine, right. Tribal name methanamine का, हाँ।
क्यों बोल दिए? कार्बन है इसलिए बोल दिया। वही अब दो चार बार ऐसे ही पूछना पड़ेगा तो आइडिया मिल जाएगा। सही बोला है, मिथनामाइन आईपैक नेम प्रॉब्लम क्या है? आज चार्ट बनवा रहे हैं, फिर से प्रैक्टिस कर लेना। मत सोच लेना कि हम ओवर कॉन्फिडेंस है। देख ही रहे सबका कैरेक्टर पता चल रहा है। उसके बाद H N O two common name बोलो जी तुम, बोलो common name right last bench travel name methyl alcohol का। आईपैक नेम तुम बोल दो। देख रहे सब होमवर्क किया हुआ है। आई आई पर राइट ट्रेवल नेम अब देखो कितना नहीं समझे भी समझ गए कि नहीं होगा विदाउट इतना देखो, इतना तो परफेक्ट हो गया। चलो पीसीएल फाइव राइट बहुत सही। आईपैक नेम सर हिला दिया। क्लोरोमीथेन राइट सोडियम और ड्राई था क्या बना? राइट कॉमन नेम राइट अब सही है। ऐसे जब आप दोगे तो समझ में आएगा ये गलत हो या सही हो। अब रुक जाओ। सर ने कॉमन पूछ दिया। अरे इथेन एक ही है। हाँ ट्रेवल नेम होगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी। वो भी नहीं है, इथेन होगा। इथाइलिन, एसिटाइलिन होता है। ऑल ओवर क्या प्रॉब्लम आ रही है? देखो, कुछ प्रॉब्लम यानी प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। चलो जी, अब देखोगे। रोड मैप देखे हो कभी? कहाँ पे देखे हो? देखो रोड मैप कहाँ मिलता है? कोई रास्ते में थोड़े बोलता है कि मैं रोड मैप हूँ। चलो, एक नया चीज़ सही बोले। न्यू जनरेशन के लिए ठीक है, गूगल है, दबा दो, रास्ता वही पहुँचा देगा। जैसे पुराने लोअर क्लास में एटलस था रोड मैप का मतलब हुआ, अब क्या होता है तो समझा दे रहे हैं पहले। हाँ दूसरे जगह जाने में क्या क्या इंपॉर्टेंट है। जैसे कैसे वो एक तो बोल दी सबसे इजी की गूगल पहुँचा, वो भी घुमा देता है कभी कभी वो ध्यान से देख सुनने होगे, बहुत ध्यान से लास्ट खड़े हो जाओ पहले। बाइक चलाने आता है, गाड़ी चलाने आता है, क्या चलाने आता है पहले ये बता दो। दोनों आता है, गाड़ी भी आता है, राइट, तब तो अच्छी मैकेनिज्म यानी पता है। इंटरनल मैकेनिज्म वही हमको चाहिए, हम तुमको चेक नहीं करेंगे कि चलाने आता है। कितने पॉइंट सुनोगे ध्यान से, किसी से भी क्वेश्चन पूछ देंगे। कितने पॉइंट पे ध्यान देना होता है बेटा?
रोड पे ध्यान देना होता है।
ना, वो तो ठीक है यार, वो तो एक्सटर्नल हो गया। वो बोलता थोड़े है कि रोड पे कैसे। इंटरनल गाड़ी में कितने पॉइंट पे ध्यान देना होता है? दो पे। क्या क्या?
एक्सीलरेटर ब्रेक और व्हील
राइट। चलाते हो, बैठ जाओ। बाइक, स्कूट, गाड़ी, बोलो कितने पॉइंट पर ध्यान दिया जाता है? हाँ बोलो बोलो, सब सब कुछ समझ में आए।
एक्सीलरेटर ब्रेक क्लच स्टीयरिंग
हाँ हम पूछे कितने पॉइंट, सिंगल वर्ड पूछे, बोल सकता पाँच छह एक दो, जैसे उसने बोला दो, अब बोलता गया तीन चार।
पहले पॉइंट्स को सब
नहीं, इंटरनल काउंट करके एक्सटर्नल बोलना है। बैठ जाओ तो काउंट करने में भी टाइम है।
गाड़ी नहीं चलेगी।
नहीं, बाइक चलाए हो, राइट, कितने पॉइंट पर ध्यान देना हो बेटा? सीधे पाँच दो एक, एक पे, राइट, बैठ जाओ। गाड़ी चलाए हो कि बाइक चलाए हो, दोनों सेम का कैरेक्टर है। बाइक चलाए हो तो कितने पॉइंट पर ध्यान, ध्यान देना होता है?
चार हो गए।
चार। देखते चलो इसी क्लास में जो नहीं चलाता उससे पूछ ही नहीं, अब पाँच हो गए, अपने कंफ्यूज है।
पाँच हुए सर पाँच। पाँच पाँच।
उसके बाद पूछेंगे पाँच क्या है, पूछ ले, बोलो बेटा।
मैं पूछ लूँगा। एक्सेलरेटर ब्रेक क्लच गियर और स्टीयरिंग।
हाँ राइट, और स्टेयरिंग, एक कार का बता दिए, राइट, फोर व्हीलर का बता, समझ में आ गया?
स्टीयरिंग।
ये कोई कुछ नहीं चलाता है, इसलिए पूछ रहे हैं। और कौन हेल्प करेगा? केवल हमको पॉइंट चाहिए।
सर सिर्फ रोड पे।
हेलो, बोलो रिपीट।
सर रोड पे देना पड़ता है बस।
हैं?
सर रोड पे ध्यान देना पड़ता है बस।
हाँ ठीक है बेटा, अभी अब दे सुनोगे अभी क्लास की आवाज। हाँ राइट, चलो इसलिए बोले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट।
साइकिल चला।
अब सुनोगे, रोड पे नहीं ध्यान दिया जाता है। हम तो अभी गाड़ी के बारे में पूछ रहे थे, इंटरनल। अब कहा कि इसका भी क्लास होता है, एक अनक्लास होता है। तुम्हारे एज वाला बिना क्लास के क्लास कर लेता है, सीधे गाड़ी पे बैठ कर चलो जो होगा सो देखा जाएगा। हम लोग के एज वाले अगर गाड़ी सीखेंगे तो पहले कॉलेज में एडमिशन लेंगे। तो देखो जी, अब क्या पॉइंट पे, कम से कम सात पॉइंट पे ध्यान देना पड़ता है इंटरनली, दिमाग से। पैर का काम होता है एबीसी। अब जो फोर व्हीलर चलाया होगा तो समझ रहा होगा एबीसी क्या होता है, उसमें भी कौन पैर क्या काम करता है वो तो लर्निंग स्कूल में आ जानते हो तो अच्छी। A means accelerator, B means brake, C means clutch.
उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट स्टेयरिंग है, फिर गियर है। न्यू जनरेशन जो नहीं ध्यान देता है, जिस पर ध्यान देना चाहिए, वो है mirror, side mirror, back mirror, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब फ्रंट तो देखना ही है। आजकल 90 पर अगर डिसिप्लिन में चला जाए तो एक भी एक्सीडेंट नहीं होगा। मतलब जो आठ पॉइंट बोलने जा रहे हैं, आठवां पॉइंट क्या है वो अलग है, सात तो ये बता रहे हैं। अरे यार वो तो वो उसको काउंटलेस है, बेल्ट बोल दिया, वो तो डिसिप्लिन के लिए, वो तो अलग पॉइंट है। मतलब मिनिमम सात माइंड में चलते रहना चाहिए जब गाड़ी चल रहा है, और साथ में तुम बैठे हो, दो फ्रेंड है तो गप सप भी होगा, वो आठवां हो गया। और किस एज में मिलता है डीएल? 18 प्लस वाले को, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले क्यों नहीं दिया जाता है,
एडल्ट नहीं होता है।
तो क्यों एडल्ट नहीं होता है तो क्यों गाड़ी चला बस।
एक्सीडेंट कर ले तो रिस्पॉन्सिबिलिटी
अच्छा देखो पूरा टेक्नोलॉजी समझा दिया। इसलिए उसका कोई माइंड कंसेप्ट नहीं है कि क्या होगा रोड पे। आजकल 90% जो एक्सीडेंट हो रहा है बिलो 25 ईयर वाले कर रहे हैं। और नया पे स्कूटी आया है तो और डेंजर हो गया, उसमें ना क्लच है ना गियर है, सीधे 80 90 100 200 एक बार जीरो, तो मेजर होगा ही एक्सीडेंट। इसीलिए गियर पे रखा गया था। न्यू कंसेप्ट जो आया है तो इसीलिए। अब देखो जी, सात पॉइंट तुम्हारे एज वाले के लिए एक हम लोग नौ नौवा पॉइंट जो देते हैं, अगर उसमें गाना सुनने का है तो फुल वॉल्यूम में सुनेंगे। जैसे फुल वॉल्यूम वाला समझ जाओ। अब तो चलो दिल्ली उल्ली में है कि पूरा व्हाइट रखना है ना, तो ब्लैक कर दिया, पता भी नहीं चल रहा है अंदर क्या है। अब फुल वॉल्यूम में गाना चल रहा है, तो सात पॉइंट तो गया। आठवां पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है गाना सुनना। और नया जनरेशन है, पहली बार जब गाड़ी चलाएगा तो कहेगा हम ही रोड पे हैं, दूसरा कोई है नहीं, रोड तो सबके लिए है। एक्सीडेंट का मेजर कारण वही है। मतलब फोर व्हीलर में भी ऐसा ब्रेक होता है कि यहाँ से वहाँ नहीं जा सकता है अगर ब्रेक ले ले, हर में, लेकिन डिसिप्लिन नहीं है। तो रोड मैप सबसे इंपॉर्टेंट, जैसे कैसे बोल दिया गूगल है, अब वो भी कभी कभी फेल कर जाता है, देखते हो रोड पे चलते चलते गाड़ी जाके बीच में रुक जाता है, रेड लाइट पर रुक जाएगा। अब उसको पता ही नहीं चल रहा है लेफ्ट जाना है राइट जाना है क्या करना है, रुक गया तो रुक गया, फिर गूगल बोलेगा तो आगे चलेंगे। ऐसा कभी कभी देखते होगे, ऑलवेज नहीं। तो उसको चाहिए पहले ही लेफ्ट में खड़ा कर लो, नहीं समझ में आ रहा है, वो नहीं करेगा, बीच में जाकर रोक देगा। अब पीछे से कोई आ रहा है तो इसको मार भी देगा।
अब जैसे अब अब समझाने जा रहे हैं इसके बारे में, यही है। तो गूगल का काम यहाँ नहीं करना है। गूगल का मतलब हुआ कि हेल्प लेना ज़्यादा हो गया। हेल्प लो मिनिमम। तो गाड़ी चलाने तो सबको आ गया, तब की बात कर रहे हैं। आठ पॉइंट पर ध्यान दे दी। सबसे लास्ट पॉइंट होता है रोड मैप। वही आज क्लास में रोड मैप ही सिखाने जा रहे हैं। रोड मैप का मतलब हुआ, मान लो यहाँ से तुमको आगरा जाना है कि कहीं जाना है, नहीं आइडिया है तुम। तुमको हमने गाइड किया, यहाँ से दस किलोमीटर जाओगे, वहाँ रेड लाइट मिलेगा, वहाँ से लेफ़्ट मुड़ जाओगे। दस किलोमीटर के बाद कोई रेड लाइट यहाँ से नहीं है। लेकिन पहली बार जब गाड़ी का स्टेयरिंग पकड़ के जाओगे, एक तो जाओगे नहीं, एक स्टेपनी चाहिए साथ में। ये पहली बार स्टेयरिंग पकड़े हो, उसमें एक बार कर दिया कि आगरा दिल्ली से बाहर जाना और प्रॉब्लम है। तो करोगे क्या, जैसे एक किलोमीटर गए, यहाँ सब कुछ गाइड कर दिया गया कि कैसे कैसे रोड है। एक किलोमीटर गए, रोड पर किसी से पूछ दिए, ये भी नहीं पूछोगे पास रेड लाइट कहाँ पे है। माइंड वाले हो तो रेड लाइट पूछेगा तो कहेगा स्ट्रेट है, सीधा है। फिर तीसरे किलोमीटर गए, ऐसे मिला, फिर कहे नहीं सीधे जाओ। छठे किलोमीटर पर ये मिल गए, अरे यार तुम कहाँ जा रहे हो, यहीं से मुड़ जाओ। तो क्या समझे, घर का सारा मैप वेस्टेज गया। आराम से समझाया गया था कि बेटा दस किलोमीटर के बाद रेड लाइट मिलेगा, बाकी कहीं नहीं लेफ़्ट राइट करना है। लेकिन इतना डर बना हुआ है, हर किलोमीटर पर पूछते जाना है। तो बोले तो छठे किलोमीटर ऐसे खड़े हैं जो खुद पता नहीं है। तो रोड पे जो दिल्ली के रोड पे जो चलता है नाइन्टी परसेंट को रोड का पता नहीं रहता है। नहीं कहता है कि सब जानते हैं, बाहरी आदमी आता है तो कहता है इससे पूछ ले, तो वो अपने कंफ्यूज है। अब जैसे बोल दिया मोड़ दो, अब मुड़ गया। अब जैसे मुड़ गया उसके बाद पता ही नहीं अब जाना कहाँ है, घर भी पहुँचेंगे कि नहीं, ये पहली बार स्टेयरिंग पकड़ा है। बात मेरी समझ में आया? जबकि हेल्पलाइन कहा था कि रेड लाइट के बाद ही दस किलोमीटर तक नहीं पूछना था। ऐसे भी जहाँ चार पाँच रास्ता होगा वहीं पे कंफ्यूजन है। जब ये एक रास्ता है स्ट्रेट तो पूछना ही वेस्टेज है। तो ऐसा क्यों हुआ? अपने पर कॉन्फिडेंस नहीं है, पहली बार चल रहे हो तो इस बच्चे इसी क्लास में पूछ रहे हैं, पूछ रहे हैं कॉमन, आधे घंटे सोच रहे हो, ट्रेवल कुछ भी बोल दे रहे हो। देखो जी अब इस मैप में क्या समझाए हैं, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आ गए, जिसको रोड मैप कहते हैं, इसको ऑर्गेनिक मैप कहते हैं, और वर्ड में यही अंतर है। हम रोड मैप तो समझ में आ गया कि जैसे हम तुमको समझाए ऐसे ऐसे जाओ, तो इसमें भी क्या करना है, बार बार नहीं देखना है। अब गाड़ी चलाओ और बार बार मैप देखोगे, गाड़ी चलेगा कि मैप देखोगे? या तो सोच के देख लो कि हमको दो किलोमीटर चलना है फिर मैप देखेंगे तो ठीक है। पुराने समय में ऐसे, जब से गूगल नहीं था तो ऐसे ही लोग करते थे। चलो अब गूगल हो गया तो नाइन्टी परसेंट लोग उसी पे चलता है। तो दो किलोमीटर तीन किलोमीटर तक चल सकते हो, तब फिर मैप देखो। इसमें भी ऐसे ही करना है। क्या करना है, सो अब आठ ही स्टेप दिए हैं, ज्यादा नहीं दिए। अब इसमें क्या क्या है, स्टेप डाउन है, स्टेप अप है, टर्निंग पॉइंट है। स्टेप डाउन का मतलब क्या हुआ, कार्बन डिक्रीज कर जाएगा। स्टेप अप का मतलब कार्बन इंक्रीज कर जाएगा। टर्निंग पॉइंट का मतलब सब जगह चेंज हो रहा है, यार देख रहे हो सब जगह चेंज हो रहा है, देखो नया रिसर्च कर देता है। टर्निंग पॉइंट रेड लाइट, जब कुछ नहीं समझ में आए तो रेड लाइट पे पहुँच जाओ। इसीलिए समझा रहे थे कि बीच में जो दस किलोमीटर है कोशिश करो अपने से जाएँ, और जब रेड लाइट पे पहुँच जाओ रिलैक्स हो जाओ पाँच मिनट, फिर मैप देखो, फिर आगे बढ़ो। तो अब रूल्स लिखवाने जा रहे हैं। फिफ्थ पर स्टार लगा दो स्टेप डाउन, एट पर स्टार लगा दो स्टेप अप। डाउन का मतलब कार्बन डिक्रीज, अप का मतलब carbon increase, right. Turning point जिसको रेड लाइट कहोगे, अल्कोहल है। कहोगे क्यों? देखो यहाँ भी अल्कोहल है, सेकंड पर देखो, और फिर कहाँ पे है, सिक्स पे अल्कोहल है। अल्कोहल से डाउन भी कर सकते हो, अप भी कर सकते हो, इसीलिए turning point alcohol. Turning point का मतलब जब क्वेश्चन देंगे नहीं समझ में आएगा, अपने दिमाग से किसी तरह अल्कोहल तक पहुँच जाओ। अल्कोहल पे अभी हम क्लास में तो अभी हम भी हेल्प कर देंगे अल्कोहल के बाद, बाद में ऑटोमेटिक वही हेल्प करेगा।
समझ में आ गया? अब क्वेश्चन देने जा रहे हैं, ध्यान से देख लो, समझ में आ गया तीन point, step up, step down, turning point. अगर ये समझ गए, पहली बार गाड़ी चलाना सिखा दिया इंटरनली, और इंटरनली इसमें क्या है, नेम, जो नेम आज तक क्लास में कराया था, फॉर्मूला। ठीक है, अब शुरू करें प्रॉब्लम। पॉइंट समझ में आ ही गया, एग्जाम्पल समझा दिया कि रेड लाइट पर पहुंचोगे तभी हेल्प लेना, और जितना ज्यादा हेल्प लोगे उतना एक्सीडेंट होगा, कभी नहीं पहुंचोगे। आराम से अल्कोहल तक पहुंचोगे, फिर सोचोगे, शुरू में थोड़ा सा परेशानी होगी, जैसे बोले ना फर्स्ट टाइम का गाड़ी निकालोगे बाहर तो डरोगे। अब पूछा जाए कि आगरा हम बहुत बार गए, तो पीछे बैठ के गए हो गाड़ी से, अपने पेरेंट्स के साथ गए हो, जब पहली बार स्टीयरिंग पकड़ोगे तो पता चलेगा कि क्या क्या प्रॉब्लम होती है। तो उसी तरह अभी हम साथ तुम्हारे हैं, घर पे जब छोड़ देंगे तो सेल्फ चलोगे, इसीलिए इतना बोल रहे हैं घर पे जाकर रिलैक्स ना हो जाना कि सर अब तो चल ही नहीं रहा है, अल्कोहल तक जरूर पहुँच रहा है। चलो अब राइट डाउन क्वेश्चन देने जा रहे हैं, किसी को माइंड में कोई क्वेश्चन है तो पूछ लो। तीन पॉइंट हमने क्लास के आज के समझाया, step up, step down, turning point. Write down acetic acid to formic acid. अब इसको मिटा दे रहे हैं, वर्ड में लिख लेना acetic acid to formic acid. पहले दो चार डाउन डाउन करा दे रहे हैं कि समझ में तो आ जाए। सबसे पहले क्या करना होगा, एसिटिक एसिड का फॉर्मूला बोलो जी। राइट, इसीलिए सबको जाने हैं कि सबको फैमिलियर होगा, इजीली बोलेगा। ये एग्जाम में ऐसे ही आएगा वर्ड में, जो अभी हमने वर्ड में लिखवाया था क्वेश्चन वैसे ही आता है। अब फॉर्मूला ये तुम लिखे, अब यहाँ पर क्या दिख रहा है, स्टेप डाउन है, स्टेप अप है, दिख रहा है, यहीं पर दिख गया, स्टार्टिंग में दिख गया, तो कितना बड़ा हेल्प हो गया। अब यहाँ से हमको अल्कोहल तक चलना है, अभी शुरू में नहीं चल रहा था, देखो जहाँ एसिड है वहीं से चलना है, एन एच थ्री हीट। अब ये सब चीज धीरे धीरे अपने से करते जाना है। Acetamide, B R two, K O H. अच्छा करो अपने से एक बार ट्राई तो करो क्या हो रहा है। मान लो सब कुछ सिखा दिया, अपने चल पा रहे हो कि नहीं, पहुंचो वहाँ तक। दो मिनट सबको टाइम दे रहे हैं, कन्वर्ट।
हम्म पहुँच गए? राइट और उसके आगे अगर पहुँचना चाहो तो पहुँच जाओ। ट्राई करो। हो गया। उसके बाद मैप देखो, फिर हेल्प लो, फिर आगे बढ़ो। थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो पहुँच जाओगे, नहीं लगाओगे तो नहीं पहुंचोगे। फिर हमारी हेल्प की ज़रूरत पड़ेगी। जितना कम देखोगे पहुँच जाओगे, जितना ज़्यादा देखोगे कभी नहीं पहुंचोगे। पहुँच गए? देखो एक ले पहुँच भी गया। ये अच्छी बात है। हम सोच रहे थे कोई एग्ज़ाम्पल हम दिखा दे। बहुत सही, राइट। अच्छा अच्छा। ज़्यादा कॉपी की हो, दिमाग कम चलाई हो, इसलिए प्रॉब्लम है। वो सब बोलता है कि सर हमको कॉपी किया है। अब देखो वो देख रहा है उसका, यार तुम्हारे पास है मैप, बड़ी समस्या है। अब देखो जी, हेल्प करूँ, हो गया, राइट। देखो ये कहा भी हो गया, अब हेल्प करता हूँ। C H three N H two H N O two, ये सब चीज अपने से लिखते जाना धीरे धीरे, ये हेल्प नहीं लेना है जो बार बार लेफ्ट राइट पेज को कर रहे हो अल्कोहल पर। अब थोड़ा रिलैक्स हो जाओ, रेड लाइट आ गया, यहाँ तक पहुँचे। अब यहाँ पर जब रिलैक्स हो जाओगे तो क्वेश्चन को देखना, एक कार्बन है, यहाँ भी एक कार्बन है। अब फिर से थर्ड से शुरू करेंगे, कि स्टेप डाउन करना है। K two C R two O seven oblique H plus formic acid. देखो, सोचो, फिर क्वेश्चन पूछो। पहुँचते ही बहुत सारे एक्साइटेड हो, अरे अपने आप पहुँच गया।
अल्कोहल में ये पी सी एल फाइव वाला भी कर सकते हो या
अरे बेटा तुम तो पहली बार लगता है क्लास में बैठे हो, बोले हैं कि अल्कोहल पे जाकर रिलैक्स हो जाना, वहाँ से सोचना कि डाउन करना है या अप करना है। अप करना होगा तो पीसीएल फाइव, इसीलिए तुमको बोले हैं कि हेल्प ली हो, दिमाग से चलती तो अल्कोहल, देख रहे हो दोनों सेम अल्कोहल है। एक स्टेप आगे बढ़ने का मतलब है, अब तुम घर से यहाँ आती हो, कितना टाइम लगता है? दस मिनट बाद बताओ। अगर यहाँ से अगर छुट्टी एक बजे हो जाती है तो दस, एक दस में तुमको घर बहुत लेट होगा तो एक बीस में पहुँच जाओगे, राइट? अब तुम तीन घंटा तक घर नहीं, नहीं पहुंचो तो क्या प्रॉब्लम होगा? कुछ नहीं होगा। देख रहे करे कुछ नहीं होगा। आजकल के बच्चे ये पेरेंट्स परेशान हो जाएँगे, जो बोलना है वो नहीं बोलेंगे, जो नहीं बोलना है कहेंगे हाँ। मतलब मैक्सिमम दस मिनट लेट होगा, वहाँ से फोन यहाँ आ जाएगा, कब छुट्टी हुई, क्यों हुई, तो, तो यहाँ से हो जाएगा। फिर तो गलती तुमने क्या किया, अगर किसी फ्रेंड के यहाँ जाना है, कुछ घर पे फोन कर दो कि एक घंटे लेट आएँगे, तो क्या हुआ, टाइम ड्यूरेशन के कारण प्रॉब्लम हुआ। अब यहाँ पे रहो, अब फोन नहीं आएगा क्योंकि ऑलरेडी क्लास चल रही है, वहाँ पे बैठो, उनको जरूरत होगा तो फोन करेंगे। उसी तरह से जितना स्टेप ज्यादा, हमने सोचा कि पहुँच गई तुम सही, आगे जाके फिर वो दो घंटे में पहुँच रहे हो, कह रहे हो पहुँच तो गए, तो उसे पता चला कि तुमने कुछ ना कुछ एक्सीडेंट किया है। और किसी को कुछ पूछना है पूछ लो, समझ में आया? दो चार ऐसे ही चलोगे तब नहीं कि पहली बार स्टेयरिंग पर बहुत डरोगे, तो साथ में हम बैठे हुए हैं, जैसे कहोगे हेल्प कर देंगे, लेकिन अल्कोहल पे पहुँचने के बाद बार बार नहीं देखना है। बोले है ना, जब स्टेयरिंग चलाओगे तो गाड़ी देखोगे आगे चलना कि नीचे देखोगे झाँक कर कि एबीसी है कहाँ। जो नया नया गाड़ी चलाता है उसको नीचे देखता है, अब नीचे देखेगा कि फ्रंट देखेगा कि बैक देखेगा, कंफ्यूज हो जाता है। बाइक वाले को गाड़ी पर बैठा दो तो वो इतना में देखता है, वो इतना बड़ा होता है और कंफ्यूज धीरे धीरे होता है आदत। तो धीरे धीरे यूज करोगे तो पता चल जाएगा। हर समय जो डरा रहता है वो ना गाड़ी चला सकता है ना बाइक चला सकता है, एक दो बार शुरू में ही गिर जाए तो और छोड़ देगा। इसीलिए कह रहे हैं अभी हेल्प पर हम हैं, जहाँ डाउट होगा पूछोगे। समझ में आ गया? अब जैसे अभी लड़ाई कर रहे हैं सब पीसीएल फाइव से क्यों नहीं करेंगे, तो वो अप की तरफ जा रहे हो। समझ में आया? जरूरत नहीं है। अल्कोहल के बाद ही बोले हैं देखना। और पूछना है कुछ? ठीक है, क्वेश्चन दे अब नेक्स्ट।
देख रहे हो, नेमिंग नहीं करोगे तो क्या प्रॉब्लम आया? तुम्हारे लिए ही क्वेश्चन कराना शुरू कर दिया कि नाम नहीं जानोगे तो देखो आगे क्या क्या प्रॉब्लम आएगा। अभी एरोमेटिक डाल देंगे एक क्लास में, अभी एरोमेटिक नेमिंग नहीं करा रहे हैं, एक दो क्लास जैसे मैच्योरिटी आएगी एरोमेटिक डाल देंगे। आर का मतलब लिख ही दिया, साइक्लिक, एलिसाइक्लिक, एरोमेटिक सब कुछ। चलो तो write down. Next question, propanamide to acetamide. Propanamide word में लिख लो फिर सोचोगे। To acetamide, propanamide to acetamide. कुछ नहीं समझ में आया, पहले अल्कोहल तक पहुंचो। जितना बैक से देखोगे उतना कंफ्यूजिंग है, जितना दिमाग से चलोगे उतना इजी है। हो गया? राइट। देखो कंडेंस क्यों नहीं लिख रही हो? राइट, बहुत सही। हम्म।
राइट, कितना बार हेल्प लिए हो बेटा? यहाँ ट्रायंगल बनाओ, ट्रायंगल का मतलब हीट, हीट नहीं करोगे तो अलग चीज बन जाएगा, वो आगे मैकेनिज्म में समझाएँगे। अब जो होमवर्क प्रैक्टिस किया होगा नेमिंग से उसको पता चलेगा, नहीं तो प्रॉब्लम पता ही नहीं चलेगा। चलो पहले क्वेश्चन तो लिख दूँ, जो वर्ड में लिखवाए हैं उसका फॉर्मूला ये होगा, ठीक है। फॉर्मूला स्टेप अप है, स्टेप डाउन है, राइट। कहाँ तक पहुँचे? हो गया, राइट, हो गया तो, तो ठीक, बात चेक तो कर लो। अच्छा दूसरी बात, हेल्प कितना बार लिए हो? एक बार भी नहीं, वाह, तब तो एक्सेलेंट। अच्छा तो पहले क्वेश्चन बन गया, पहुँच गए, कोई परेशानी नहीं हुई। परेशानी का मतलब हुआ कितना बार हेल्प लिए, दो बार, राइट। ये भी सही बताते जाओगे तो हम उसी तरह क्वेश्चन बनाते जाएँगे। जरा ये लोग से चल ही नहीं पा रहे हैं।
नहीं, अल्कोहल बन गया उसका आगे।
उसके आगे देखो क्वेश्चन देखो, सोचो। इतना देर जो गाड़ी चलाना सिखा रहे थे तुमको लग रहा था कि उससे इसका क्या रिलेशन है, राइट। बहुत सही। रिएजेंट सारे लिखी हो, ये ट्रायंगल हम बैठ कर लिखेंगे, H plus लिखी हो, नेसेंट ऑक्सीजन कौन बैठ कर लिखेगा, पब्लिक कर देना, राइट, बहुत सही। बस ट्रायंगल, ट्रायंगल का मतलब हीट, या लिख दो हीट, ज्यादा प्रॉब्लम है तो। किसको डाउट हो रहा है?
वो तो यहाँ पर बहुत बार देखा है।
ठीक है बेटा, धीरे धीरे तुमको बोले हैं ना कि तुम्हारे जैसे रोड पे भी कोई खड़ा है, यही प्रॉब्लम था। आराम से चलोगे तो इजी है। अब तुम डर रहे हो पहुँचेंगे नहीं पहुँचेंगे, हम कहे डर खत्म कर दो। अल्कोहल तक तो कोशिश कैसे, पीछे वाला बोला सर पहुँच गए एक ही बार में। अब देखो इसी क्लास में अलग अलग फेयर बोलोगे, अच्छी बात बोलोगे सर नहीं पहुँच पा रहे हैं, ठीक है थोड़ा लेट से पहुंचोगे। अभी डाउन डाउन नहीं दे रहा है, अब अप भी कर देंगे, थोड़ा ब्रेन का तो एक्सरसाइज होगा।
जैसे नहीं है, घर से जब निकलते हो, मेन रोड कहाँ पे, जैसे तीन चार रास्ते हैं। अब जाना है स्कूल तो माइंड में है कि इस रोड पे थोड़े चिल्लाते चलते हमको स्कूल जाना है, यहाँ आना है तो इंस्टीट्यूट जाना है। माइंड में सोचकर जिस भी सवारी से आते हो, वॉकिंग करके, बाइक से, स्कूटी, जो भी एक्स वाई जेड गाड़ी से, तो उस डायरेक्शन में जहाँ से चार रास्ते होंगे फिर मुड़ जाते होगे, या सिंगल रास्ता यहाँ तक पहुँचता पहुँच जाते होगे। आज तो पेरेंट्स पर डिपेंड हो गए, पेरेंट्स पहुंचाएँगे तभी जाएँगे, अपना कोई दिमाग है ही नहीं। बात समझ में आ रहा है? यही दिमाग है कि पेरेंट्स पहुंचाएँगे तो पढ़ेंगे, नहीं तो नहीं पढ़ेंगे। ऐसे भी बच्चे हैं, तो उनको टाइम है नहीं है उसके अनुसार से एडजस्ट करना पड़ता है। तो देखो जी, जैसे बोले हो एमाइड पे हो, स्टेप डाउन करना जरूरी है, क्या कि स्टेप डाउन है बी are to और के ओ इथाइल एमीन, जिसको नहीं बना था उसके लिए H N O two ethyl alcohol. अब यहाँ पर रिलैक्स हो गए, अब डाउन करना है तो फिर ऊपर से जाना है, तो oxidation K two C R two O seven H plus acetic acid, ऐसे घर पे वर्ड में भी लिखने के लिए बोलेंगे, अमोनिया और हीट एसिटामाइड। आराम से धीरे धीरे चलो, हम नहीं कह रहे रिएजेंट भी देख लो, एक बार देखो, दो बार देखो, दस बार देखो, वो तो हम धीरे धीरे एनालाइज करना सिखाएँगे। अब एक बार आइडिया मिल गया ऑक्सीडेशन में potassium dichromate H plus, H plus नहीं डालोगे जीरो नंबर, एसिडिक मीडियम में ही ऑक्सीडेशन होता है। क्वेश्चन पूछो जी, देखने में कितना अच्छा लग रहा है? हाँ जी, कुछ समझ में आ रहा है? तो क्लास छोड़े होगे, होमवर्क छोड़े होगे, देखो क्या क्या पढ़ा, तुम्हारे ही कारण ही करा देना पड़ा है, कर लिया था, पहली क्लास है, राइट, ये अच्छी बात है। कौन तुम्हारा इसमें सबसे फास्ट फ्रेंड है? इसमें सबसे फास्ट फ्रेंड कौन है तुम्हारा? कोई नहीं है? अरे यार कौन है फ्रेंड तो पूछ रहे हैं। अच्छा वो दोनों है, इतने सारे हाथ हिला दिए इसीलिए प्रॉब्लम है।
पूछ रहे हो ना?
हाँ जी,
बताया तो ये फ्रेंडली।
सबसे फास्ट फ्रेंड कौन है? सब है, इसीलिए प्रॉब्लम है तुमको। अब क्या करना, जैसे वो है ना, उससे पूछना कि कैसे बनेगा। अभी इंटरनली पता चल जाएगा तुम्हारा सबसे फास्ट कौन है। आज जिससे भी पूछे थोड़ा हेल्प कर देना। अब तो बड़ा कॉन्फिडेंस से कर दिया, सर पहली क्लास से कर लो, क्या कर लोगे, या तो हमको समझाओ, और तुम तीन क्लास से बैठे हुए तो तुमको पीछे कैसे कर दे, इसीलिए बोले हैं। बाकी चार्ट बनवाएँगे। कहीं देखो बेटा, हमको याद नहीं रहता है, सब बैच एक ही जैसा, सब बच्चे एक ही जैसा लगते हैं। तुम कहोगे हमको पहचान नहीं रहे हो, पर हमको पहचान में नहीं आ रहा है, तुम फर्स्ट में बैठे हो कि सेकंड में बैठे हो। चलो जी, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देने जा रहे हैं, स्टेप अप। थोड़ा सा इजी रास्ता पकड़ाएँगे, फिर अप्लाइड कर देंगे। पहले होगा यहाँ से घर अकेले जाओ, और उसके बाद स्टेयरिंग पकड़ा देंगे कि चलो अब आगरा चलते हैं। और उसी में कंफ्यूज हो गए, हाय आठ ही रास्ता, ये आठ है, इसी में घूमना है। और देखोगे कैसे कैसे प्रॉब्लम आए कि एक दो और डाउन कराए, ये भी बोल दो, एक दो और डाउन करा दे, थोड़ा सा और दिमाग खुल जाए। सही बोली, हम सोचे चार्ट भी बनवा दे। चलो लिखो जी, next question, ethyl alcohol to formamide, ethyl alcohol to formamide. पहले वर्ड में लिख लेना, फिर स्टार्ट करना। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है टर्निंग है पॉइंट पे तुमको दे दिया है question. Ethyl alcohol to formamide, तुम्हारे पास हेल्पलाइन है, जितना बार देखना हो देखो, लेकिन कम। ये रिस्ट्रिक्शन है, मिनिमम हेल्प लेना है। प्रॉब्लम है तो बोल देना। समझ में आया? फॉर्मूला लिख दूं, राइट।
वाह, रॉन्ग, टू हंड्रेड परसेंट। अभी तक सुनते होंगे हंड्रेड परसेंट एक ही कार्बन स्टेप डाउन होता है, तो, तो कुछ भी कर दे रहे हो। हंड्रेड परसेंट रॉन्ग तो सुनते होगे केमिस्ट्री में, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड। वाह सही है, बहुत सही। बेटा कितने बार हेल्प लिए हो? हैं? बहुत बार, सही है, चलो कोई बात नहीं, ये अच्छी बात बोली कि बहुत बार लिया। धीरे धीरे आदत कम करते जाओगे कि कम लेना है। चलो घर पे जब बैठोगे तब पता चलेगा।
सर अभी सारे ये भी याद है।
अरे यार याद थोड़े करना है, घर से यहाँ आए हो, कितने घर है तुम्हारे बीच में रास्ते में बता दो तुम अभी।
तो सीधा सीधा ही आना है।
सीधा सीधा आना पड़ता है, बीच में कोई कुछ नहीं आता है, गैप है एकदम।
हाँ सर सर नहीं सर। सर सीधा ही खाली सीधा ही चलना है।
अरे यार सीधा बीच में तो कुछ होगा, कुछ नहीं, रोड ही है दोनों साइड, और उसके लेफ्ट राइट और कुछ नहीं है।
रोड ही है सर।
देख लो, या तो ध्यान ही नहीं है।
सर मतलब अपार्टमेंट्स तो है।
हाँ तो यार तो अपार्टमेंट तो पूछ बोलते हैं कौन सा अपार्टमेंट है।
सर, बहुत सारा सर।
अब बहुत सारे देख लो कितना अच्छा जवाब दे रहा है, कितना अच्छा जवाब दिया। इसका बस टारगेट था इंस्टीट्यूट अपना घर, बीच में कुछ नहीं दिख रहा है, जैसे अर्जुन की तरह।
<laughs> नहीं
यार तो पूछे तो क्या क्या रास्ते करे, कुछ नहीं है, मतलब कितना ही तू फिर धीरे धीरे बोला ना बहुत सारे अपार्टमेंट दिखता है।
तो तो मतलब साइड में था तो बिल्कुल।
अब फिर उसमें पूछते कि उस घर में कौन कौन रहते हैं तो और प्रॉब्लम हो जाती। तो, तो बोला कुछ दिख ही नहीं रहा है तो हम क्या पूछे। तो वही चीज याद नहीं करना है बेटा। कैसे बोले हो कि सर वहां से सीधे यहाँ आ जाते हैं। हाँ जरूरत पड़ेगी, जैसे बोल देंगे कि वहां पर एक अपार्टमेंट है, जाके इससे मिल के आना, तो चले जाओगे पूछ कर, कहीं रास्ते में तुम्हारा है, नहीं, नहीं जरूरत है तो क्यों जाओगे। उसी तरह से इसमें भी सीधे यहाँ पहुंचना था, तो तुम उसको बोल रहे याद करके, अब बोलते कि सर ये अपार्टमेंट आज तक अपार्टमेंट नहीं याद हुआ, और उधर अंदर का फ्लैट नंबर पूछे तो और घबरा जाते, तो इंटरनल वो मैकेनिज्म हो गया। तो धीरे धीरे आदत डालो, याद नहीं करना है, जैसे घर से यहाँ आए हो वैसे ही दो चार बार देखो, हम मना कहाँ कर रहे हैं, वही तो कितने क्लास तक देखोगे वही देखेंगे हम।
तुम लोग अपना ट्रेंड पकड़ ही लिए। थ्री हंड्रेड परसेंट। लेकिन अच्छी बात है कि दिमाग अपना लगा रहे हो, और जगह तो कर रहे हैं सर कॉपी कर रहे हैं। चलो अपना दिमाग लगा रही हो तो इसलिए, और ज्यादा एडवांस लगाओगे तो और प्रॉब्लम। कहाँ बेटा की यहाँ से फिर एच प्लस छोड़ दिया यार, कैटलिस्ट वो उसी के लिए तो उससे लड़ाई हो रही थी। राइट, बहुत सही, आगे तो बहुत सही किए हो, एच होगा, हम्म, सही है। एच प्लस कौन लिखेगा, हम बैठकर तुम्हारे साथ लिखेंगे। वाह, ये देखो तो क्या है रिएजेंट, ये डालने पर C H three N H two बनता है। हेल्प करो जी लास्ट वाला, इसीलिए कह रहे अच्छा बोलिए कि सर अभी डाउन डाउन कराओ, सही बात है, तो पता चल रहा है। इसका मतलब एक तो क्लास में और करना पड़ेगा। हम्म, सही है, बहुत सही। कितना बार हेल्प लिया? अच्छा पूछना पड़ा, पूछा यार क्या पूछी, टोटल ही पूछ ली, कहीं टर्निंग कंफ्यूज हो गया तो पूछे तो अच्छी बात। तुम क्या किए, एक बार पूछा या देखा, एक ही बार टोटल देख लिया, कह रहा है अच्छा बीच में देखो वो रास्ता पूरा लिखे जा रहा है, क्या प्रॉब्लम है, नहीं पहुँच पाए?
सो हमसे चेक करना है गलत हो
नहीं नहीं वो कोई बात नहीं, गलत होने दो यार, गलती होगी मेरी गलती है, राइट।
सो लास्ट तक मेरा गलत हो।
हाँ इसका ऑक्सीडेशन, फिर इसको अमोनिया हीट। हाँ जी बोलो, राइट, बहुत सही। अब उसको समझाओ कहाँ मिस्टेक की। अब समझ में आ रहा है, जितना पीछे देखोगे उतना कंफ्यूजिंग है। एक तो नेम का प्रॉब्लम, इसीलिए गाड़ी का स्टेयरिंग अब समझ में आ रहा होगा कि स्टेयरिंग पकड़ने के बाद क्या-क्या प्रॉब्लम होता है। जब तक हम चल रहे हैं, अब हम भी लिख रहे हैं, देखो टर्निंग पॉइंट हो गया, नहीं हुआ, तो यार दिमाग कुछ तो लगाओ। कॉपी करना है, कॉपी करने के लिए किसी को नहीं रोक रहे हैं, केवल यही कह रहे हैं कि मिनिमम हेल्प लेना, मिनिमम हेल्प लोगे ज्यादा बेनिफिट। देखो जी, oxidation K two C R two O seven H plus C H three C double, ammonia और हीट एसिटामाइड। अब यहाँ पर थोड़ा रिलैक्स हो जाओगे, क्या कि क्वेश्चन था एमाइड, यहाँ भी एमाइड है, तो क्या डिफरेंस है?
स्टेप डाउन
हाँ, यहाँ दो कार्बन है, एक अप, रिलैक्स हो गए, फिर आगे बढ़ जाएँगे, कुछ नहीं करना है। बी आर टू, इसीलिए जो प्रॉब्लम है C H three N H two H N O two C H three O H oxidation K two C R two O seven oblique H plus formic acid. देखो, सोचो, फिर हमसे क्वेश्चन पूछो। देखने में देखो बोर्ड पे कितना अच्छा लग रहा है।
सर एक बार वो ऑक्सीडेशन वाला फिर से मतलब
ये बेटा ऑक्सीडे है,
ये प्रोडक्ट क्या आता है वो ऑक्सीडेशन का प्रोडक्ट क्या आता है वो बता।
एसिड बन जाता है, एक कार्बन है तो एक कार्बन, मिथ है मिथनॉल से मिथानोइक एसिड, इथेनॉल से इथानोइक एसिड। और बोलो प्रॉब्लम बोलो, वो हेल्प की है नहीं की है?
यस।
समझ में आ गया? राइट। गलती होने दो, गलती होगा तभी सही होगा, जो गिरता है वही उठता है। ये मत घबराना कि गलत हो रहा है, जितनी गलती कर रहे हैं कि होगा रहा है मेरी गलती है, क्लास उतना ही थोड़ा स्लो चलेगा। एक दो क्लास के बाद ट्रैक पे आ जाओगे, आइडिया तो मिल जाएगा कि स्टेप अप स्टेप डाउन, उसके बाद तो काफी फास्ट चलेगा, और उसमें कौन छूट जाएगा हमें पता नहीं। समझ में आया? 300% क्यों बोले हैं? लेकिन अच्छा है कि पूरे बैच में तुमको बोले, यानी तुमको ज्यादा समझ में आ रहा है, बाकी सब डिफेक्ट है। क्यों डिफेक्ट है? 90% हेल्प, गलत सुनने की आदत नहीं है, हम लोग को राइट बोलने की आदत नहीं है, आगे चलकर रॉन्ग बोलेंगे पूरे जोर से, राइट तो कभी बोलेंगे नहीं, तो धीरे धीरे चेंजिंग लाना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? सब कुछ उल्टा कंसेप्ट है, ट्वेल्थ तक आते हैं। और बोलो जी, एक अप करा देते हैं, घूमते रहोगे थोड़ा आधा घंटा तक, ठीक है। Write down ethyl alcohol to propyl alcohol, easy question दे रहे हैं। Ethyl alcohol to propyl alcohol, write down question, ethyl alcohol to propyl alcohol.
रॉन्ग है। चलो अच्छी बात है, पहली बार स्टेयरिंग पकड़े हो, पता चल रहा है। अब रॉन्ग बोले होंगे तो उसका पेज कोई पूरा ऐसा काटा होगा किसी को दिखे नहीं। उसको चॉइस बना दो, ये चॉइस कितने स्टेप में? हाँ तब देखो इसका दिमाग खुल गया तब। बहुत सही, एकदम सही बनाई थोड़ा सा रिएजेंट गलती दिखती गई हो। राइट, बहुत सही, एक्सेलेंट। चलो इसी में कुछ बच्चे तो बना रहे हैं कम से कम। इसीलिए आप करना ज़रूरी है कि घर पे तब कर पाओगे। ऊर्ज रिएक्शन में जब भी बनेगा इवेन कार्बन, दो का चार चार का आठ, तीन का छह, दो का तीन कभी नहीं बनता है। ये हेल्पलाइन पहले कर दे रहे हैं। जो ऊर्ज रिएक्शन है इवेन कार्बन बनता है। अब जो बच्चे सोच रहे होंगे कि नेम बिना किए कन्वर्जन कर लेंगे, उनको प्रॉब्लम होगी।
देखो हेल्प क्यों कर लो, रजिस्टर बंद करो। सेल्फ, अरे यार एक सेकंड भी पेशेंस नहीं है। स्टार्टिंग ही गलत कर दी, मैंने कर दिया। हाँ तो एक बार और ट्राई करो। राइट राइट, बहुत सही, रास्ता तो पकड़ ली, सही है बेटा, सही, राइट। अब ये रॉन्ग होगा, ये चार कार्बन है, यहाँ तीन कार्बन है, C three H seven C H two C F, butyl chloride. बीच में कहीं स्टेप अप, सिक्स पॉइंट पे स्टेप डाउन हो सकता है। चले अब शुरू करें प्रॉब्लम हम। चलो एक दो मिनट और टाइम दे रहे हैं, फिर फिर डिस्कशन। एक को राइट बोला, यही डिफेक्ट है, राइट बोलते ही दूसरे को कंफ्यूज कर दिए, गलत ही गलत करते जाओगे। दिमाग तुम्हारे पास नहीं है कि कहाँ से टर्न करना है।
तो की बात नहीं है स्टार्टिंग ही
अच्छा स्टार्टिंग बेटा अप करना है तो कुल लाइट बनाना है, बात खत्म, और उसके आगे बढ़ते जाओ। अब बोर्ड पे दिखा रहे हैं, अब क्या करें, कितने स्टेप में बना काउंट करके बोलो। देख रहे हो आठ स्टेप में, यानी डिफेक्ट है कि कंसेप्ट है। राइट, बहुत सही। यहाँ पर ट्रायंगल बनाना है, हेल्प कितना बार ली हो ये भी बता दो बस। तो, तो ट्रायंगल जरूर, अमोनिया और हीट, राइट, बहुत अच्छा है। लेकिन एक दो बार हेल्प लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हेल्प लेने से कोई बात नहीं। नहीं बना, हाँ ये अच्छी बात है, वही रेड लाइट पे जाकर रुकोगे तो ज्यादा फायदा करेगा। चलो जी अब देखोगे पीसीएल फाइव का कि कार्बन ज्यादा है, स्टेप अप करना है। और शुरू में क्लास शुरू कर बोले हैं कि स्टेप अप करने जा रहे हैं, नहीं तो पहले से बोल के किए हैं, जबकि एग्जाम में आएगा साइलेंट, चुपके से आ जाएगा। अभी तो जोर से चिल्लाए हैं कि देखो जी स्टेप अप देने जा रहे हैं, आधे दिमाग में तुम्हारा कॉन्सेप्ट था पीसीएल फाइव से करेंगे सोडियम और ड्राई था।
तो इसीलिए ये सी फोर एच टेन हो जाएगा, प्रोपेन नहीं बनेगा। ये कंडेंस लिख दिए, अब जो स्ट्रक्चर किया होगा उसको समझ में आ रहा होगा, और जो नहीं किया होगा वो ऐसे लिखेगा C two H five bond C two H five, दोनों सेम है। तो यही है उर्ज रिएक्शन जो किसी ने पूछा है ड्राई ईथर इलेवेंथ में पढ़ा होगा। इसमें क्या बनता है, जब भी बनेगा इवन कार्बन, जैसे दो है, दो का चार, एक का दो, तीन का छह। आप देखोगे अब स्टेप डाउन करना है, C four H nine C L aqueous K O H. अब कुछ को राइट बोला, कुछ को मिस्टेक बोला, कुछ oxidation K two C R two O seven oblique H plus butanoic acid. बहुत सारे बच्चे यहीं पर बना दे रहे हैं। फिर B R sorry N H three heat butanamide B R two oblique K O H C three H seven N H two. Step down हो गया, फिर अल्कोहल पे आ गए। अब यहाँ पर रिलैक्स हो जाएँगे C three H seven O H. ओ पहुँच ही गए, सॉरी हमको लगा एमाइड उमाइड दिए है क्या, अल्कोहल पे पहुँच गए, रिलैक्स हो गए, जहाँ पहुँचता ऑटोमेटिक पहुँच गए। हमको लगा फिर आगे बढ़ना है क्या, हमको भी पता नहीं था, क्वेश्चन देखे तब लगा कि वो पहुँच गए। देखो सोचो, अब जिसको क्वेश्चन पूछना है पूछ लो। देखो कितना इंटरेस्टिंग है, रोड मैप कैसे होता है। रोड एक ही होता है, मल्टीपल टाइप से पहुँच सकते हो। एक तो पहला प्रॉब्लम है नेमिंग, इसीलिए आज मैप कराना शुरू कर दिया। जो बच्चे सोच रहे होंगे बिना नाम के आगे कर लेंगे तो उनको समझाना चाहिए कि चलो एक स्टेप तो बढ़ा दो, तब समझ में आएगा कितना इंपॉर्टेंट है। नेमिंग सबसे इंपॉर्टेंट है। लास्ट क्वेश्चन पूछो यार, तू साइलेंट एकदम बैठे रहते हो, ठीक है कोई बात नहीं यार, गलती तुम नहीं कर रहे हो, मेरी गलती है।
तुम केवल दिमाग लगाओ, गलती होने दो, जितनी गलती होगी कोई प्रॉब्लम नहीं। गलती होगा तभी तो सीखोगे। देखो इसी बैच में 300 परसेंट आज तक लाइफ में नहीं सुना होगा 300 परसेंट क्या होता है। कहीं पूरी तरह कंसेप्ट में डिफेक्ट है, मिस्टेक होता है। वही बोले नहीं कि मिस्टेक कर दिया, एक्सीडेंट हो गया, सामने वाला खत्म, कहो सॉरी, वही सॉरी वाली बात हुई, इसलिए 300 बोल रहे हैं। चलो बोलते जाओ जल्दी जल्दी, जिसकी जो प्रॉब्लम है अब इसको होमवर्क में कन्वर्ट कर देंगे अगर समझ में आ गया तो।
सर एक और स्टेप अप वाला करा
स्टेप अप है बेटा।
एक और।
अच्छा एक और है, एक और कराएँगे।
सर या फिर अभी जो आपको कराना करा लीजिए अगर टाइम बचेगा तो एक और क्वेश्चन
हाँ अब देख रहे हैं जो न्यू लोग बैठे हुए हैं उनसे हम भी तो डर रहे हैं। उन लोग तो एंजॉय है, जो जो होमवर्क कर नहीं रहा है, हमको सब चेहरा दिख रहा है। 400 बच्चे बैठे रहते हैं उसमें भी दिखता है हम लोग। क्लास कौन डिस्टर्ब करता है, आप देख रहे हो डिस्टर्ब करने वाला कौन कौन है, जो थोड़ा जान गया है, और जो कुछ नहीं जानेगा वो भी डिस्टर्ब करेगा आगे चल के। इसीलिए 90% क्या होता है, एक पैटर्न पकड़ लेगा, इनको कुछ मत पढ़ा, केवल पिक्चर दिखाते चलो। 90% जगह यही होता है। पढ़ाने का मतलब क्या है, सो देखो क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है, तो दो चार क्लास के बाद एंट्री नहीं होने देंगे, या तो कहेंगे एक्स्ट्रा क्लास करके आओ। देख रहे हो कितना छोटा है ना, नेम तो सब जानते हैं। अब ये रोमैटिक कराएँगे तो पता चलेगा, अभी तो करें आराम से कर लो। अब इसके बाद केवल डिसिप्लिन है, इसके बाद पढ़ाना उढ़ाना नहीं है। तो बोलो जी क्या करें, अच्छा जो मर्जी हो देख लो, आ गया जब आप होमवर्क तो देंगे ही बेटा, वो तो देंगे।
सर अभी आपको टेबल बनवानी टेबल बनवा लीजिए टाइम बचेगा तो करा।
हाँ ठीक है यार, वो तो मैप ये थोड़े कि तुमको नया रास्ता ढूंढना है, घर से यहाँ आ रहे हो, यहाँ से घर जा रहे हो, बीच में केवल पूछ दिए कि इस अपार्टमेंट में कितने पर्सन है, काउंट करके आना नेक्स्ट क्लास में। इतनी छोटी बात कर रहे हैं, अभी बाहर ले जाने तुमको नहीं चाह रहे। अच्छा दूसरी बात, बहुत सारे स्मार्ट बच्चे हैं, स्मार्ट फैमिली है, स्मार्ट स्कूल है, बहुत सारे कैरेक्टर है। ध्यान देना, पहली बार हम चलना सिखा रहे हैं, कन्वर्जन नहीं सिखा रहे हैं। एक बार हुआ क्या, अभी कहानी बता दे रहे हैं, आज से 15-20 साल पहले क्या था, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं था, जितने स्टेप में पहुँच जाओ। जैसे नहीं बोल रहे थे कि दो घंटे में पहुँचे तो प्रॉब्लम हुआ, और वो कह रहे थे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बड़ा इजी बता दी। अब क्या डिसिप्लिन है घर का, ये अब ये भी समझना होगा। तो पहले CBSE का कोई डिसिप्लिन नहीं था, कहीं से कहीं पहुँचा दो। तो नए बच्चे भी आए हम लोग के पास, दो घंटे में ऐसे करा दिया इसको रटो, कहे बेटा आप कहीं से क्वेश्चन आएगा सब हो जाएगा CBSE का। तो CBSE वाले ने देखा अरे ये तो अट्ठारह स्टेप में बनाया, बनना चाहिए तीन स्टेप। अब यही तुम रास्ता जान रहे हो, घर से यहाँ आने के रास्ता अगर अट्ठारह किलोमीटर से जान रहे हो और दूसरा रास्ता दो किलोमीटर है, दो किलोमीटर जानोगे तब तो आओगे दो किलोमीटर वाला, तो तुम्हारे लिए तो अट्ठारह किलोमीटर वाला बेटर है। एक ही रास्ता से सब समझ गए। तब उसके बाद में देखा गया नंबर काट नहीं सकते थे, स्कूल में भी एक दूसरे का हुआ। अब ऐसा क्यों हुआ, पहली बार तुमको सिखाए, कल स्कूल में एग्जाम हो जाए लिख दोगे नंबर काट लेंगे, कहोगे क्यों, यही रिएक्शन दो स्टेप पे बनेगा, आपने बनवा दिया दस स्टेप में। इसलिए पहले बोल दे रहे हैं, जैसे खुले मैदान में गाड़ी चलाया सिखाया जाता है, रोड पे नहीं सिखाया जाता है, जहाँ कोई नहीं जाता है वहाँ चलाओ जैसे गाड़ी, तो वैसे ही अभी सिखा रहे हैं। तो कोई अप्लाइड कर देगा नेक्स्ट क्लास में, देखो दो बच्चे नहीं आएँगे, कहेंगे हम तो सीख गए। तो ध्यान देना, अभी चलना सिखा रहे हैं, डिसिप्लिन नहीं सिखाए हैं। रोड पे नहीं चल सकते हो, रोड का मतलब हुआ स्कूल के एग्जाम में नहीं लिख सकते हो, लिख दोगे तो नंबर भी नहीं काटना चाहिए। अब किसी तरह तुम गाड़ी चलाना चाहे पहुँच गए तो थोड़े कोई बोलेगा, लेकिन अब दे देता है टू स्टेप थ्री स्टेप, अब एकदम सिंगल स्टेप में पहुँच जाना है, ध्यान देना, इसीलिए बोलना पड़ा है। तो देखो जी, चलो एक क्वेश्चन और कर लो, जब बोले ही बोल ही रहा है तब देखेंगे। एसिटामाइटो प्रोपेनामाइड, राइट डाउन, एसिटामाइटो प्रोपेनामाइड। आराम से करोगे, जितना हेल्प लोगे उतना डिफेक्ट है, जितना सेल्फ करोगे उतना इजी पहुँच जाओगे। टर्निंग पॉइंट अल्कोहल, जब कुछ नहीं समझे क्या हो गया, जब कुछ नहीं समझ में आए अल्कोहल के पास पहुँच जाओ।
Acetamide to propanamide. हो गया? ठीक है, पहुँच गई, रॉन्ग लग रहा है। हम्म, wrong, wrong, no no discussion. तुम्हारे पास हेल्पलाइन लिखा हुआ है, हेल्प भी लेने आता है कि नहीं वो भी तो चेक करना है। मिनिमम हेल्प, ज्यादा दिमाग चलाओगे बनेगा, ज्यादा हेल्प लोगे कभी नहीं बनेगा। ब्रेन एक्सरसाइज कैसे होता है वही समझा रहे।
हो गया? यार तुम हंसोगे तो थोड़े बनेगा। आराम से देखो मैप, अप डाउन क्या होता है, टर्निंग पॉइंट क्या होता है, वहाँ पे थोड़ा आराम से रिलैक्स रहो दो मिनट, फिर आगे बढ़ो। फिर ज्यादा थक जाओ तो क्वेश्चन हमसे पूछो कि सर अब क्या करें। तो डाउट थोड़ा सा पूछोगे तो हेल्प, ज्यादा पूछोगे तो नहीं हेल्प करेंगे।
गलत
अच्छा गलत क्या है, अब ये थोड़े हेल्प करेंगे। अच्छा वो भी हेल्प कर दे।
सर आपने गलत गलत मुझे
अच्छा समझ में नहीं आया। अब देखो बेटा यहाँ कितने कार्बन है, इसका नाम क्या है, इसीलिए नेमिंग कराते हैं। क्या नेम है इसका?
इथाइल अल्कोहल
हाँ ठीक है बेटा, यहाँ देखो हमारे चेहरे पर नहीं लिखा है, यहाँ क्या लिखा है, क्या लिखा है?
इथेनॉल
C two H five C double O H का नाम बोलो जी।
अच्छा
मतलब ये भी एक प्रॉब्लम है। प्रोप को ईथ बना दो, कहोगे सर आपको क्या प्रॉब्लम है, रॉन्ग दिख गया, रॉन्ग। वो तो दूर से पता चल जाता है कि कौन पेन कितना चला रहा है, चल ही नहीं रहा है, राइट। ये देखो, चलो पेन तो चलाए कम से कम, है
हाँ अभी चला चला रहे हैं अभी और और चला।
अभी और चलेगा, राइट, चलाओ तो। कोई पहुँचा है कि नहीं? शायद एक पहुँच गई। हाँ बेटा चेक करें, रॉन्ग। हम्म बेटा इसके बाद अल्कोहल के पास पहुंचो, फिर पीसीएल फाइव से करो, फिर आगे बढ़ जाओ।
नहीं सर एक चीज पूछनी है, शुरू किया है बी आर टू भी स्टेप डाउन होगा।
हाँ पहले डाउन, फिर अप, फिर अप, फिर डाउन। पूरा ब्रेन टीजर है।
सर ऑक्सीडेशन के टाइम हाफ हो जाता है ना कार्बन?
नहीं बेटा, इक्वल कार्बन हो जाता है। इथेनॉल से इथेनोइक एसिड, प्रोपेनॉल से प्रोपानोइक एसिड। यही तो एक बच्चे ने क्या कर दिया, इथेनॉल से सीधे प्रोपानोइक एसिड, फ्री का कार्बन मिल गया। एसिटिक एसिड ही देखो, और दूसरी बात जहाँ से शुरू किया वहीं पहुँच गया, या तो और इंटरेस्टिंग हो गया। कितने बार हेल्प नहीं ली, राइट। कितना स्टेप है? Hundred percent wrong, wrong, two hundred percent wrong.
चलो पेन तो यार ट्राई करो अगेन। अच्छा साथ हेल्प करे क्या ज़्यादा? कि गलती कहाँ कर दी है? अच्छा तुम तो पूरी तरह मज़ाक की हो। देखो क्या मज़ाक है, अभी भी बता रहे। सी टू एच फाइव कोई कंपाउंड ही नहीं होता है। सी टू ए देखो डायरेक्ट समझाओ जी, ये तो समझाना भी मुश्किल है। बेटा एमीन अल्कोहल से तुम कहीं से कहीं बना दिए हो ये तो यार। आगरा बोले सीधे से आगरा में जंप कर गए। क्या है समझाए?
मेरा खुद का गलत
अरे बेटा पहले तो ये तो देखो क्या
देख मेरा कंडेंस फॉर्म में मुझे समझ ही नहीं आता मैं इसलिए
सी टू एच सिक्स करो, फिर C L two H new से करो। चलो जी अब बोर्ड पे देखो।
सर ये सर सर ये रिपीट होता जा रहा है।
अब क्या करे यार? हाँ <laughs> देखो अब अच्छी बात बोला। <laughs> ये सबसे इंटरेस्टिंग हुआ। हाँ देखो अब तीन बच्चे बोले। कितना इंटरेस्टिंग है। तीन बच्चे ने अब सही बोला कि जहाँ से शुरू किया वहीं पहुँच गया। बहुत अच्छी बात बोला, यानी दिमाग अब सही यूज़ कर रहा है। अब देखो इन्होंने बोला भी हो भी गया, ये अच्छी बात है। अब हुआ नहीं हुआ वो अलग प्रॉब्लम है, लेकिन सबसे सही बात जो बोला, ज़्यादा कॉपी करने वाला सेम जगह पर पहुंचेगा ही। ये लोग सोच रहा था कि ऐसे ही, इसीलिए गेम है, इंटरेस्टिंग गेम है। अच्छा बोले हो कि सर एक क्वेश्चन और करा दो। देखो कितने स्टेप, नाम यार जल्दी काउंट करके बोलो कितने स्टेप्स। राइट, मे बी राइट। चलो जी अब देखोगे क्वेश्चन, एस्टामाइड था, ये एस्टामाइड है, B R two oblique K O H C H three N H two H N O two C H three O H P C L five step up C two H five C L और ये C two H five C L यहाँ पे आ गया। अब यहाँ से बढ़ते जाओ, यहाँ तक आ गए, फिर ऑक्सीडेशन कर दो, अब चेक कर लो, जो प्रॉब्लम है क्वेश्चन पूछ लो। एक सेकेंड बेटा, पहले हमको तो इंड कर देने दो। हाँ, यहाँ से कोलाइड है और ज्यादा है तो एक्वस को ऐसे करके फिर ऐसे जा सकते हो। अब देखो आराम से,
तीसरे फाइव वाले स्टेप के बाद दो कार्बन कैसे आ गए?
सॉरी सही बोली, एकदम बहुत सही। C H three C L, sodium और ड्राई ईथर, अच्छा की हम इसीलिए चेक करना चाह रहे हैं। C two H five, C two H six और फिर C L two H new. अब तो ठीक है, सही बोले। काउंट करो, देखो, सोचो, फिर हमसे पूछो। हैं, कोई मुश्किल नहीं है, तो चलना सीख रहे हैं यार, अभी खुले रोड पे चला रहे हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, डिसिप्लिन में पहुँचना है। जब जब कंफ्यूज हो, ये तीन स्टूडेंट बहुत सही बोला है कि सर जहाँ से शुरू किए वहीं पहुँच गए, ये भी अच्छी बात है।
Sir C two H five C L के बाद फिर से।
सोडियम और ड्राई था, कहोगे क्यों, प्रोब बनाना था और तुमने ईथ से ही शुरू कर दिया तो वहीं पहुंचोगे, ईथ से ईथे पे ना पहुंचोगे। जिसको डाउट हो पूछ लेना जी। यहाँ से टर्न कर दिया, ये फिर चेन बन गया, देखो
हाँ सर कर लिया पता हाँ।
कर लिया, राइट बेटा। लास्ट देखो, सोचो, फिर हमसे क्वेश्चन पूछो। सेम है, राइट, अच्छी बात है। अब धीरे धीरे अब क्या करो, मिनिमम हेल्प लो। अब देखो ये, ये क्या कर रहे हो,
सर वो तो देख कर ही लिया सर मैं क्या।
ये, ये प्रॉब्लम है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, ये टेक्निक जो सिखा रहे हैं, चार सेट कराएँगे पूरी ऑर्गेनिक खत्म। तो उसमें होता क्या है, कुछ ऐसे ही स्मार्ट बच्चे मिलते हैं दूसरे स्कूल वाले, अच्छा इसमें सब, अब स्कूल का सबसे कमजोर बच्चा हम लोग क्लास बैठा सबसे वो टॉप करेगा ही, कहोगे क्यों, वो पढ़ता ही नहीं है। अब दूसरा बच्चा कहेगा ये कैसे कर लिया, ऐसे मोबाइल लेगा खींच लेगा, वो तो रोड मैप है, अलग अलग एक जोन में देख रहे हो, एक जोन में ले चलने में दो क्लास रहेगा, चार क्लास, हमें भी नहीं पता। एक सेकंड में फोटो खींच लिया, कहेगा आप तो पहुँच ही जाएँगे, मैं पेन चलाना ही नहीं चाहेंगे। तो बेटा अभी एक जोन चला रहे हैं हम, लेकिन एक जोन में स्टार्टिंग में प्रॉब्लम होती है। अब जो जो बनाया होगा देख रहे हो कितना अच्छा, तीन स्टूडेंट बहुत सही बोला है, ये ज्यादा ही हेल्प लिया था ज्यादा प्रॉब्लम होगा।
दो कार्बन से दो ही कार्बन पे पहुंचेगा, नहीं तो तीन कार्बन आएगा कहाँ से? ठीक है बेटा, जो प्रॉब्लम है बोलो। अब होमवर्क में, अब एक थोड़े हो, अब तो चैलेंज घर के लिए होगा। ये अच्छी बात हो गया कि समझ में आ गया। तुमने गलती किया तो बहुत कुछ सीख लिया। कहोगे क्यों? ईथ से इथे पे पहुंचोगे ही, प्रोप पे थोड़े पहुंचोगे। तो अच्छी बात बोली सर, जहाँ से शुरू किया वहीं पहुँच गए। तो ये अच्छी बात है कि दिमाग तुमने लगाया, गलत डायरेक्शन में चला गया। और कुछ को तो पता ही नहीं, कुछ क्या किया, एसिटिक एसिड को अमोनिया डाला, हीट किया, सीधे प्रोपेनामाइड। वो सोचो कितना डेंजर है, जो मर्जी जहाँ जहाँ पहुँच जाए। क्वेश्चन बोलो बेटा, प्रॉब्लम क्या आया? हो गया था तुम्हारा? अच्छा बताने के बाद हुआ, चलो देख लो जो भी चीज है। तुम क्यों कंफ्यूज हुए? बहुत ज्यादा बेटा, जैसे अल्कोहल पे पहुँचे थोड़ा रिलैक्स, दिमाग से सोचोगे। अब कैसे दिमाग से नहीं सोच रही थी, पहुँच गई फिर वहीं। क्यों पहुँच गए पता है? वो कॉपी कर रही, दिमाग चला ही नहीं रही थी। अच्छा इसके बाद ये होगा, अमोनिया हिट करो, फिर फिर वहीं पहुँच गए, तब जहाँ से शुरू किया वहीं पहुँच गया। तो थोड़ा टाइम ज्यादा देते हैं तो और इंजॉय करते हैं। समझ में आ रहा है? देखने में कितना अच्छा लग रहा है। अब होमवर्क में कन्वर्ट करने जा रहे हैं, इसलिए ऐसा कराना पड़ा कि अब पता चलेगा नेमिंग कितना इंपॉर्टेंट है। अब ये बच्चे लोग गलती क्यों किया? नाम को दिमाग में नहीं रख रहा था, वो तो साइलेंट बैठा हुआ है। ईथ से इतना इथनामाइडे बनेगा, प्रोपेनामाइड थोड़े बन जाएगा। कुछ इसमें स्मार्ट भी थे, इथनो, इथेनोइक एसिड से प्रोपानामाइड बना दिए। कोई दो ही स्टेप में बना के कर रहा है, सर आपको क्या प्रॉब्लम है, बिना डाउन किए अप कर दिया। डाउन तो अभी तक एक ही जगह हम दिए हैं, एमाइड से एमी, इसीलिए आठ स्टेप पे बहुत कुछ है। चलो जी अब पेज चेंज करें, समझ में आया? और दूसरा कोई होमवर्क कर लेना, उसका फोटो खींच के करना कि सर देख लो हो गया।
नहीं लिख लिया।
मतलब ये आदत बड़ी खराब है लोगों को। एक तो हम परेशान है कि कितना कम पढ़ा कर ज्यादा समझाए। अब लाइफ में तुम लोग दो साल पेन चलाए नहीं हो, वो अलग प्रॉब्लम है। बहुत से क्लास में जाते हैं सर हाथ में दर्द हो गया, क्योंकि लो ये आज ही सत्रह अठारह साल में हाथ में दर्द भी होता है। चलो जी अब देखोगे होमवर्क।
चेन बनाना है, जिस तरह हमने इथेन का चेन बनाया था, इथेन का भी अभी बनाए थे शुरू में, तो राइट डाउन होमवर्क ब्यूटेन, देखेंगे कौन बच्चे कितने स्मार्ट है। वन मिथाइल साइक्लोप्रोपेन, नाम लिखना है या मत लिखना उसे कोई मतलब नहीं है, लिखना चाहोगे तो लिखोगे। ये फोर का चेन बनाना है, चेन का मतलब हुआ एट स्टेप्स। पहला में हंड्रेड परसेंट कॉपी कर लेना, नहीं समझ में आ रहा है तो सेकेंड में फिफ्टी परसेंट, थर्ड में कुछ नहीं, फोर्थ में कुछ नहीं। एक और लिख लो जी, फिफ्थ भी मीथेन का भी कर लो, अच्छी बात होगा। पूरी सॉरी सी एच फोर, ये सब का चेन बनाना है, समझ में आ गया? एट स्टेप्स। अब इसके बाद कन्वर्जन दे रहे हैं, टाइम है ही, जब मूड ऑफ हो जाए तब केमिस्ट्री के साथ ऑर्गेनिक के साथ खेलो, सब कुछ पता चल जाएगा और मूड ऑफ हो जाएगा। नहीं बेटा, तुम्हारा मूड ऑफ है कि पूरा एंजॉय कर रहे हो। अब जो अभी मिडिल में आ गया उनके लिए तो एंजॉयमेंट है, वो सोचेंगे बना दे, हम बनने नहीं देंगे। आईआईटी में ऐसे ही थोड़े चल जाओगे, अब किस बैच के लिए हमें पता नहीं। आईआईटी के लिए दिमाग तो लगाना ही पड़ेगा। अब जिसको समझ में आ रहा है, किसी ने ऐसा पूछा कि सर एक और करा दो, तो तुम सोचोगे बनने दे, हम बनने नहीं देंगे। अब घर पे भी दे रहे हैं, आराम से करोगे, किताब ढूंढोगे तो और नहीं मिलेगा, तब लगेगा यार तो पूरा कोर्स एक ही साथ निकल रहा है। चलो जी अब राइट डाउन। अब कन्वर्जन जो करना है, हेल्प ना के बराबर लेना है। कंफ्यूज हो तो लोगे, घर पे तो तुमको कोई देख नहीं रहा है। लास्ट स्टेप आके जवाब दोगे सर नहीं बना, कर लो सर अब क्या कर लोगे। इसीलिए एक डेढ़ दो घंटे क्लास केवल कन्वर्जन पर दिया है। Write down methyl amine to ethyl amine, amine A M I N E, acetic acid to propanoic acid, Acetamide to ethanamine, ethyl chloride to propanamide, ethanol. हो गया, लिख लिए। कितने क्वेश्चन हो गए? नहीं, इसको तो छोड़ दो। वहां से कितना दिख रहा है? छह दिख रहा है। बारह क्वेश्चन है। कैसे? हाँ, अब सही बोले, उल्टा भी करना है। ये भी देखते होगे दिल्ली के रोड पे, जिस रोड से जाओगे उस रोड से लौटोगे नहीं, अपोजिट वाले से लौटा जाता है। तो स्टेप अप स्टेप डाउन दो क्वेश्चन है। जो भी क्वेश्चन है लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट। ट्वेल्व क्वेश्चन है, उसमें दिमाग लगेगा। अगर ये सीख गए आगे तुमको रास्ता ऑटोमेटिक, अब तुमको गाड़ी चलाने आ गया, घर से यहाँ आना तो, तो पूरे इंडिया में कहीं भी जा सकते हो, वर्ल्ड में कहीं भी जा सकते हो। इंटरनल प्रॉब्लम तो खत्म हो गया कि अप डाउन क्या होता है, टर्निंग पॉइंट क्या होता है, कैसे चलेंगे, क्या क्या डिसिप्लिन रखना है, इसमें सब कुछ सिखा दिया। इसीलिए थोड़ा स्टार्टिंग में टाइम लगेगा, इसके बाद ट्रैक पकड़ लोगे तो केवल डिसिप्लिन सिखाए।
ठीक है, बोलो जिसको जो बोलना है। ट्वेल्व क्वेश्चन ये है, ये तो सीक्वेंस ऑर्डर बनाना है। अच्छा ध्यान देना, एक में कॉमन तो दूसरे में आयुपक, नाम हो जाए तो ट्रेबल, मर्जी तुम्हारी। एक पैटर्न रखना, आयुपक है तो सबका आयुपक, कॉमन है तो कॉमन, ट्रेबल है तो ट्रेबल, कोशिश करना, और नहीं है तो कॉमन। नेमिंग भी परफेक्ट होता जाएगा।
ये बना रहे हैं सर स्टार्टिंग वाला।
हाँ, एट स्टेप का चेन, ठीक है, तो उसमें दिमागे नहीं लगना है, माइंड यहाँ पर लगेगा। ये सब इलेवेंथ में नहीं किया होगा, क्या किए थे कन्वर्जन में, रटे थे।
तो वो है ना रिएक्शन होता है
अब लो मैकेनिज्म तो अभी आने तो दो,
वो करते हैं सब
वो मैकेनिज्म किए हो तो और डेंजर है।
याद नहीं।
हाँ वही वही बात, मैकेनिज्म का मतलब रास्ता गलत नहीं पकड़ना है। और तुम करो याद नहीं किए, याद वर्ड ही चेंज कर देना है। अब हम याद करके क्या क्या समझाएँगे यार, तो हम भी चाह रहे हैं कि हमारे जैसा तुम हो जाओ, तब देखो कितने इसे एंजॉय करो। ठीक है, टॉपिक चेंज करें, तुम्हारे लिए चार्ट बनवाने जा रहे हैं जो न्यू स्टूडेंट, वो भी न्यू है,
तो वो छोटी नोटबुक में बना रहे हैं।
हैं? हाँ सुनो जी, अच्छी बात बोला। अब एक अलग नोट्स बुक बना लेना, जो आप जो बनाने जा रहे हैं अभी इसको तो खेलो, अभी दो चार क्लास के बाद डिसिप्लिन सिखाएँगे। अभी जो चार्ट बनाने जा रहे हैं ये अलग नोट्स बुक पे चाहिए। एट ए ग्लांस किसी को जरूरत पड़ा, किसी को हेल्प की, एक पेज दे दिया। ये तो मल्टीपल तुम नोट्स बना, सॉरी रफ कर रहे हो, सीख रहे हो, पेन पहली बार चला रहे हो, डिसिप्लिन सीख रहे हो, इसलिए ये तुम्हारा नोट्स बुक नहीं है। नोट्स बुक अलग होगा, जो आठ दस पंद्रह पेज का होगा, जो कभी भी हेल्प करेगा। चलो जी, सुनो जी, ये डबल पेज निकालोगे, फर्स्ट जो लिखना है स्पेस ज्यादा होना चाहिए, सिक्स पार्ट में डिवाइड कर दो, सिक्स पार्ट डिवाइड, फर्स्ट थोड़ा स्पेस ज्यादा होना चाहिए, ठीक है।
टॉप में लिखना हो तो लिख देना फंक्शनल ग्रुप। फर्स्ट में name of functional group, second में structure, example, common name, IUPAC name, tribal name. First थोड़ा स्पेस ज्यादा रखना, लेकिन उसमें ज्यादा वर्ड लिखना है, बाकी सब में कोई प्रॉब्लम। किसी को नेम में कोई वर्ड में प्रॉब्लम है पूछ लेना। C dot N common name, common name का पार्ट है। मतलब कहोगे सर बुक में दिया था एसिटिक एसिड को कॉमन नेम, आपने ट्राइबल नेम बोल दिया। आईपैक का डिसिप्लिन होता है, कॉमन का कोई डिसिप्लिन नहीं होता है। वो भी बताएँगे आगे क्यों ऐसा हुआ। हो गया, शुरू करें अब। कहे तुम्हारे एग्जाम में तीनों में से कुछ भी दे देगा। मान लो दे दिया एग्जाम में फॉर्माइल क्लोराइड, तुम कहोगे अगर मिथानोइक लिखा रहा था तो हम कर देते, तो कौन बताएगा तुमको एग्जाम हॉल में? बुक में भी क्या ट्रेजेडी है, कहीं आईपैक दे दिया है, कहीं कॉमन दे दिया है, कभी, इसीलिए बच्चे 90% कंफ्यूज रहते हैं। देखोगे जिस स्कूल में भी पढ़ रहे हो 95% को ऑर्गेनिक नहीं आती है। कॉज यही है जो स्टार्टिंग अभी बता रहे हैं, आगे कोई प्रॉब्लम नहीं है। पेन चलाने आता नहीं है, फोटो खींच लेना बहुत स्मार्टनेस है। हम अच्छे अच्छे स्कूल को देखे, मैप बनाया और फोटो खींच लिया, यार फोटो खींचने से क्या होगा? रोड मैप का फोटो खींच लो, कहोगे अब तो हम कहीं पहुँच जाएँगे, गाड़ी चलाने आएगा तब तो पहुँच जाओगे। तो सबसे रिक्वेस्ट है फोटो खींचने वाला काम मत करना। जो, जो बनाया है उसके लिए तो सही है, चलो जी फर्स्ट अब लिख रहे हैं। O bond H alcohol ol structure O bond H C H three O H methyl alcohol methanol. कोई भी एग्जाम्पल लिख सकते हो। क्रॉस क्यों किया हुआ है? हाँ बहुत सही, कार्बन कंटेनिंग नहीं है इसलिए ट्रेबल नेम नहीं होता है, इसीलिए बोल्ड अक्षर में क्रॉस कर दिए हैं। जिसको जहाँ डाउट हो, ये ब्रैकेट में जो लिखा है वो कॉमन है, इन्वर्टेड ब्रैकेट में है वो आईपैक है, ये ध्यान में रखना। सेकेंड, खास करके जो आज बच्चे क्लास जो अटेंड कर रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, लिख लेना, इसके बाद तुमको हेल्प जिससे चाहोगे वो कर देगा। ये डबल टिक का मतलब है कॉमन आईपैक दोनों सेम है, उसमें भी इथानोइक एसिड लिख देना अगर डाउट है तो।
इन दोनों का नाम सेल्फ लिख लेना। जिसको डाउट है पीछे रजिस्टर में देख लेना, उससे भी डाउट है लेफ्ट राइट पूछ लेना, उससे भी डाउट है तब हमसे क्वेश्चन पूछ लेना। ये स्ट्रक्चर सबसे इंपॉर्टेंट है जो सेकंड वाला है।
जहाँ डाउट हो क्वेश्चन पूछ लेना, नंबर बोलकर। एबीसी का मतलब सेम पार्ट है, इसलिए एबीसी कर दिए हैं। इसका नाम अपने जैसे ethanoic bromide, ethanoyl bromide, acetyl bromide, जो होमवर्क में किए हो तो कुछ वो भी ऐड कर दे रहे हैं। हम्म,
और फिनॉइल आयोडाइड का क्या
नो ट्रेबल नेम, प्रोपानोइक का नो क्रॉस कर देना, मोर देन टू, इसीलिए तीन एग्जाम्पल तीन तरह का दे दिया है। Propanoic iodide, propanoyl iodide, no treble name, more than three
three carbon का
नहीं होता है। हो गया
थ्री कार्बन से ज़्यादा का भी थ्री कार्बन से ज़्यादा।
है। अभी तुम घर पे प्रैक्टिस करो तब बाद में पूछना। वन टू का नाम लिखवाया था। हो गया, पेज चेंज करें। जिसको डाउट हो पुराने लेफ्ट राइट किसी से भी पूछ लेना। ये सब क्लास में हो चुका है। ये तो एक जगह एक कंपाइल कर रहे हैं कि एट ए ग्लांस कभी कंफ्यूज हो गए तो कैसे देखोगे, बार बार नहीं देखना है। इसलिए नोट्स बुक बोले हैं अलग रहेगा, वो घर पे रहेगा, क्लास में नहीं रहेगा, ये भी ध्यान रखना। क्लास में तो हम हैं, घर पे वो तुम्हारा रजिस्टर्ड हेल्प करेगा। बाय the way mistake, ये सोचोगे बार बार खोल के देखेंगे तब तो मेजर प्रॉब्लम है। उनसे पूछो यार नाम तो अगला लिख लो, तो, तो यही तो, तो जब फोटो खींचे हो तभी तुम्हारा कैरेक्टर पता चल गया है। मतलब टाइम हमारा बर्बाद हो रहा है, ये लोग ज्यादा स्मार्ट है, पीछे बैठे हुए क्वेश्चन पूछोगे भी हेल्प कर देगा, आता है तो और डेंजर है।
हमने छोड़ दिया तो वो भी छोड़ दिया। हम सोचे कुछ छोड़ दिया कि देख रहे हैं बच्चे अपने कर रहे हैं कि नहीं, ये भी बोले हमसे पूछ लेना, इसीलिए रुके हुए भी अभी। तो जैसे हमने छोड़ दिया, बहुत सारे बाद में कहेगा सर आपने छोड़ दिया था। किसी को कोई पॉइंट कंफ्यूजन है, नंबर बोलकर क्वेश्चन पूछ लो, ऑलरेडी तुम्हारा किया हुआ है, नहीं पूछना है। चेंज चेंज कर रहे हैं। कहाँ तक पहुँचे थे? फिफ्थ, फिफ्थ, सिक्स, सिक्स, चलो जी six, C L, chloride, chloro, bromide, bromo, iodide, iodo, लिख दे क्या, bromide, iodide, iodo, bromo, structure bond Cl bond Br bond I, CH3Cl, C2H5Br, CH3I, methyl, chloride, chloro, methane, no trouble. लिखते चलो।
जिसको जहाँ कंफ्यूजन है क्वेश्चन पूछ लेना, इसलिए पॉइंट वाइज लिख रहे हैं। सिक्स का एबीसी, सेवन का एबीसी। एबीसी का मतलब one degree, two degree, three degree है। ऊपर वाले में क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड है। डबल टिक का मतलब है कॉमन आईपैक दोनों सेम है।
इसके बावजूद भी जिसको प्रॉब्लम है क्वेश्चन बोलोगे। समझ में आ रहा है? लिख लो पहले, तब उसके बाद। डाउट कहाँ पे है? सब पहले हो चुका है, पता चल ही रहा होगा। हमने केवल एक एक एग्जाम्पल दे दिए हैं। समझ में आ रहा है?
यस
इलेवेंथ में ऐसे चार्ट नहीं बनाए होंगे।
सर एग्जांपल्स के साथ ही हुआ खाली फंक्शनल ग्रुप के नाम लिख।
अच्छा नाम केवल लिख ले तो वही वही तो प्रॉब्लम है।
सर एक वो भी कराया था ना क्या बोलते हैं? प्रायोरिटी टेबल प्रायोरिटी सीरीज़
हैं? अरे यार, वो प्रायोरिटी तो बहुत आगे है और उसमें कुछ नहीं है। प्रॉब्लम जो है, जो वो सामने दिख रहा है, वही नहीं दिखता है बच्चे को। आगे तो वो डिसिप्लिन है।
इतना सर कुछ नहीं किया खाली इतना सारा नहीं किया खाली
हैं? अरे यार, इतना सारा भी कहाँ करा रहे हैं? चौदह तो करा रहे हैं।
अच्छा नहीं पहले की बात कर रहा हूँ इलेवेंथ वो नहीं किया।
अच्छा। पेज चेंज करें। चलो कर लो, दो तीन मिनट और। डाउट है, कहीं पूछ लोगे, समझ है, सब क्लियर। बेटा इस पे क्या करना है, घर पे जब बैठोगे आधा घंटा कुछ कुछ नाम लिखकर अपने से करते चलो, खुल के प्रॉब्लम आ जाएगा, डाउट है तो हेल्प ले लो। हमने मीथ हित लिखा है, तुम ब्यूट पेंट हेक्स मर्जी तुम्हारी, टर्शियरी आइसो नियो, हम नेक्स्ट क्लास में आइसो नियो भी डाल देंगे। धीरे धीरे तब तो समझोगे, तुम सोचोगे बनने दे, हम बनने नहीं देंगे। एक्चुअल लड़ाई वहां पे होगी। अभी तो कुछ आता नहीं, हम पूछे क्या, अभी तो सिखा रहे हैं। तो बहुत सारे इंस्टीट्यूट में केवल पढ़ाते जाओ और तो क्वेश्चन दे दो, कुछ नहीं बनेगा बच्चे से। तो हो गया, राइट। चलो जी नेक्स्ट, कहां तक पहुंचे? एट से।
क्या हो गया?
एट पे सी में।
N N dimethyl methanamine. जिसको जिस पॉइंट पे अगर कंफ्यूजन है बोल देना, ये ऑलरेडी सारे टॉपिक्स किया हुआ है।
इलेवेंथ में आए तो आपने क्या लिखा
इलेवेंथ में एसिटोनाइट्राइल, इथेन नाइट्राइल।
तो उसमें ई आएगा।
हाँ हाँ ये आएगा तब तो आगे नाइट्राइल लिखोगे। निक नेम एसिटोनाइट्राइल, लास्ट वाला मिथाइल कार्बाइल एमाइन, उसको ब्रैकेट में लिखना है तो लिख देना भोपाल गैस ट्रेजेडी, बहुत बार आता है एनसीईआरटी बुक में। लास्ट वाले
इलेवन साइनाइड
इलेवन में right cyanide, C Y cyanide, methyl carbyl amine, bracket में लिख देना Bhopal gas tragedy, nick name है। अभी दो रह जाता है, अभी कराएँगे तब उसको ऐड कर लेना।
साइनाइड का
इथेन नाइट्राइल, दो कार्बन है, इथेन नाइट्राइल। जिसको जहाँ कंफ्यूजन है बोलोगे। सर लास्ट दो नहीं कराया था क्या पहले?
लास्ट में क्या लिखा है? Methyl
Carbyl amine, C A R B Y L, हाँ कार्बाइल एमाइन, मिटा के फिर से लिखे क्या,
एमाइन।
A M I N E. क्या प्रॉब्लम है? चार बॉन्ड नहीं है, डेटिव बॉन्ड है। अच्छा दिख नहीं रहा है, चार बॉन्ड बना दिया क्या जी? अच्छा ये जो कह रहे हो ये नाइट्रोजन है, इसमें बनता है, बॉन्ड नहीं है, वो डेटिव है, इनऑर्गेनिक। एरो दिया हुआ है नीचे वाला, घिसा हुआ नहीं है। अब पेन चेक किया ऐसा घिस गया है।
और लास्ट वाले का नाम क्या है?
Twelfth C H three N C methyl isocyanide IUPAC name isocyanomethane trivial name methyl carbyl amine. अच्छा ये नहीं कराया था क्लास में, ओहो, तब इसको बेकार ऐड कर दिए। अच्छा इसीलिए कन्वर्जन ही नहीं। चलो ऐड कर लिए तो ठीक है, प्रैक्टिस कर लेना। क्या मैं पीछे से कहीं से आवाज आई, बोलो। सबसे रिक्वेस्ट है अलग रजिस्टर जरूर बना लेना, एक दो फैमिली और ऐड करना है। फर्स्ट पेज पर यही होगा, एट ए ग्लांस कभी भी कहीं बुक में तुम्हारे एक साथ सब नहीं दिया हुआ है, किसी ने बोला भी है, कहीं पर आईपैक दे देगा, कहीं पे कॉमन दे देगा, कहीं पर ट्रैवल दे देगा, कहीं पर निक नेम दे देगा। हाँ बोलो क्या? मिथाइल कार्बाइल एमाइन, थोड़ा ओवर राइटिंग ज्यादा हो गया, C A R B Y L, मिटा के फिर से लिखे क्या, carbyl amine, A M I N E. Last वाले बार प्रैक्टिस जरूर कर लेना, अगर बार बार इतना पूछ रहे हो, ठीक है। पूछना है कुछ? अब चेंजिंग लग रहा है दो चार क्लास के बाद से, खुद करते जाओगे तो और चेंजिंग आएगा। धीरे धीरे कम पढ़ना है, दिमाग को ज्यादा यूज करना। देख रहे हो चार्ट बना दिए, अब पता चल रहा है कि सब इसी फैमिली से आता है। फर्स्ट क्लास में याद है पूछे कितने टाइप से, बहुत सारे करना है। अब वर्ड चेंज हो जाएगा, ये इसी चौदह में से चौदह करोड़ चौदह अरब बना दो, अनलिमिटेड बना दो। अनलिमिटेड की तरफ तुमको भी कहा गया अपने से लिखो। अब तुम्हारे एनसीईआरटी का बुक है, कोई बुक है, तीन चार कार्बन लिख दिया, जितना चाहता है लिखते जाता है, बच्चे कंफ्यूज होते जाते हैं। बहुत जगह तो ऐसा देखते हैं कि उसको रटवाते रहते हैं, रिएक्शन अलग, नेमिंग अलग, बच्चे कितना करेंगे। कुछ जगह तो जाते हैं सुबह आठ बजे से लेकर चार बजे तक पढ़ाते रहते हैं, रटते रहो बेटा, तो कोई क्या करेगा। बहुत जगह हम लोग फैकल्टी को भी तैयार करते हैं कि भाई कम से कम, तो फैकल्टी भी नहीं मेहनत चाहता है, कहता जो एनसीईआरटी उसी को पढ़ा दो। तो एनसीईआरटी में क्या है, सब कुछ है, कुछ नहीं है, कैसे चला जाए उसमें कुछ नहीं प्लानिंग है, सबका निचोड़ डाल दिया गया है। इनऑर्गेनिक तो और बड़ी ट्रेजेडी होती है, इसीलिए इनऑर्गेनिक कोई पढ़ाता नहीं है।
कहेंगे लास्ट में रट लो रिएक्शन, कितना रटोगे? दो लाख, चार लाख, पाँच लाख। पाँच लाख रट के जाओ, फिर पाँच लाख एक आ जाएगा out of syllabus. Same organic reaction में होगा। केमिस्ट्री जिसका ठीक हो गया वो आईआईटी में रैंक वही बच्चा ला सकता है। रैंकर्स जो 100 1 से 100 के बीच आता है, केमिस्ट्री जो कम पढ़ता है उसी को आता है। ज़्यादा पढ़ने वाले का रैंकर कभी बन ही नहीं सकता है। हम लोग भी चार साल, पाँच साल दिए हुए हैं। बंसल में जब हम लोग थे हेड तो यही था। अब कहोगे हम लोग कुछ, हम कुछ नहीं कहा, देख ही रहे हो। तुम लोग अपने चेंजिंग आ रहा होगा। इसी बैच में देखो, छह कैरेक्टर के बच्चे बैठे हुए हैं। अपने आप समझ में आ रहा होगा। अच्छा जो बना दे रहा होगा तो कहता होगा बहुत तेज है, कुछ नहीं तेज है, राइटिंग पावर बढ़ाया है। ये दिमाग से हटा दो। इसीलिए फ़र्स्ट क्लास में बोला था जो इसमें सबसे कमज़ोर स्टूडेंट है वो सबसे आगे निकल सकता है। जितना बात कहा जाए उतना अगर सुनता है तो। बंक मारते जाओ, बंक का मतलब करोगे नहीं करोगे, कर लिया, वो तो हमें सब पता चलता है। इसीलिए जो सुपर थर्टी सुपर उस बच्चे लोग को डिमोलाइज ज़्यादा करते हैं, या तो मिसलेनियस बच्चे बैठे हुए हो, उन लोग को नहीं छोड़ते हैं। फैक्ट है उनको बेंच पर खड़ा कर देते हैं। तो तुम लोग अपने, हम लोग तीस पैंतीस साल हम हम लोग चाहते हैं कि मेहनत करा के रिज़ल्ट दे। न्यू जनरेशन है कि बच्चे इंजॉय करो, टीचर भी इंजॉय करो। तो यही दोनों में डिफरेंस है। तो इलेवेंथ के बच्चे को तो हम लोग पढ़ाना नहीं चाहते हैं, जो इंस्टीट्यूट में बड़े। और पढ़ाते उसी बैच को जो टॉप बैच जो आराम से बात सुने। अब देखो ट्वेल्थ में आए हो तो अब थोड़ा थोड़ा एनालाइज किया अच्छा ये तो कंसेप्ट है। किसी से भी पूछ लो नाइन्टी परसेंट ऑर्गेनिक का रिएक्शन रटना है। कोई भी तुम्हारे आसपास, तुम्हारे सीनियर जूनियर जो भी हो, पूछ लो। तो करो रिएक्शन ऑर्गेनिक में भी। स्कूल में अगर शुरू होगा तो देखोगे अल्कोहल होगा, एल्डिहाइड होगा, कीटोन होगा, सब होगा। हर चैप्टर में पचास रिएक्शन, साठ रिएक्शन। तुम पचास करके जाओगे इक्यावन आ जाएगा, फिफ्टी वन आ जाएगा, हंड्रेड करके जाओगे हंड्रेड वन आ जाएगा। कन्वर्जन में ही देख ही रहे हो, आठे में घुमा रहे हैं। ऐसा थोड़े हम बहुत सारा क्वेश्चन करा रहे हैं, आठ में रोटेशन करा रहे हो, पता चल रहा है। कुछ बच्चे पहुँच जा रहे हैं, कुछ रास्ते में रुक जा रहे हैं, कुछ का एक्सीडेंट हो जा रहा है, कुछ ऐसे ही फ्लैट होकर सो जा रहे हैं। देख ही रहे हो, आठ ही रास्ता है। आगे चल के बताएँगे पूरी ऑर्गेनिक में तीन रिएक्शन है और तीन को थ्री करोड़, जैसे मैथ में प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड। कितने साल में सीखते हो ये चार टॉपिक्स, ये भी पता नहीं है। कितने कितने साल में सीखे? सेकेंड क्लास में। देख रहे हो, सेकेंड क्लास में इतना चीज सिखाया भी नहीं जाता है, तो कर रहे सेकेंड।
सात साल लगते हैं तब जाकर एक्स वाई के वैल्यू जो भी चीज चारों चारों का कॉकटेल बनाकर दिया जाता है क्लास। और उसी में कोई कहता है कि नहीं मैं तो मेरा बहुत नाइन्टी परसेंट का वीक मैथ इसीलिए होता है कि ज्यादा प्रैक्टिस करना है। तो आगे चले गए हम बायो पढ़ेंगे, हम ह्यूमैनिटी पढ़ेंगे, साइंस पढ़ेंगे ही नहीं। क्यों? मैथ कमजोर हो गया। यही चार टॉपिक, अब बहुत ही चारों को जब कॉकटेल बनाया जाता है तब पता चलता है एक्चुअल क्वेश्चन क्या होता है। वो सिक्स सेवन तक होता है। केमिस्ट्री के साथ क्या ट्रेजेडी है, नाइन्थ टेंथ में ऐसे ही कहते हैं रट लो। इलेवेंथ में बच्चे आए नाइन्टी परसेंट वाला सोचते हैं अरे ऐसे ही हो जाएगा जैसे टेंथ में। और ट्वेल्थ में जब आ जाते हैं तो उनको किसी तरह पास करो, कहानी खत्म। आईआईटी का लेवल ऐसे ही नीचे गिर गया है। पहले क्वेश्चन का देखोगे आज से दस साल पहले क्वेश्चन बच्चे जाके एग्जाम हॉल में सो जाते थे आराम से, निकलने नहीं देगा। अब तो कम से कम दस परसेंट बीस परसेंट सब बच्चे ट्राई करते हैं। इसीलिए हम लोग कहीं नहीं जाते थे। आज से पांच साल सात साल पहले एक जगह बैठे रहो, घूम के आएंगे पूरा इंडिया से। अब दो टाइम हो गया, अब हम लोग को घूमना पड़ जाता है कि देखो कहाँ बच्चे अच्छे हैं, क्वेश्चन का लेवल ऐसे ही गिर गया है। तो इसलिए सबसे कंसेप्चुअल करके भी जाओगे तो आईआईटी तो हो ही जाएगा। जिस दिन अपना दिमाग लगाना शुरू कर दिए हंड्रेड परसेंट रिजल्ट होगा। बाकी उसके बाद का स्टेज होता है रैंक। तो रैंकर्स भी इसी क्लास में पता चल जाएगा कि रैंक तुम कहाँ जा सकते हो, तो वो सब प्रैक्टिस से होगा। रट के कभी आईआईटी नहीं निकालोगे। मेडिकल एक लेवल पे जाके रुक जाओगे। तो इसीलिए सबसे रिक्वेस्ट है, अभी भी टाइम है, मोर प्रैक्टिस मोर कॉन्फिडेंस। जितना याद, जैसे बोलता कैसे याद करना है, याद करना है, कुछ करना ही नहीं है। ये तो शुरू के डिसिप्लिन थोड़ा समझा रहे हैं, एक पैटर्न पर डिसिप्लिन बना रहे हैं कि कुछ तो पेन चलाना शुरू करे। अब फॉर्म देख रहे हो, इसीलिए चार्ट बनाए कि थ्री डिग्री एमीन है तो थ्री डिग्री एमीन, ये दिखना तो शुरू हो जाए। ठीक है, सबसे रिक्वेस्ट है जो भी समझो, जितना कह रहे हैं जरूर करना, बाकी प्रॉब्लम हो तो ठीक है। कहीं एक लेवल में जब बच्चे आ जाओगे तो हमारे लिए भी इजी होगा, तुम्हारे लिए भी इजी होगा। इसीलिए कैसे कहते हैं कि हेल्प करो, और दूसरा बच्चा हंसने लगता है, मतलब अभी भी डिसिप्लिन नहीं पता है। यार ट्वेल्थ में आकर तुमको मैच्योरिटी आना चाहिए, किसी को हेल्प करना है तो सही कि हाँ ये पॉइंट है, तो उससे क्या होगा, हमको ही फायदा होगा, तुमको ही फायदा होगा, कोर्स थोड़ा स्पीडली निकालेंगे।
तो दूसरा फैक्टर ये हो सकता है, नए बच्चे आएँगे, उनको कहेंगे अलग। अब देख रहे हो जैसे ये नया है, उतना तो पेन साथ में चलाया नहीं है। तुमको एक एक को ब्रांच कैसे कैसे कराए, क्या इतना दूर तक लाने में कितनी, देखो सब आ गया, ये भी एक ट्रेजेडी है, सब आ गया। देख देख रहे हो, ये ये क्लास को आगे जाकर डिस्टर्ब करेगा, पहले बता दे रहे देखो पहले ही बोल रहा है कि सब आ गया, समझ में आ रहा है।
मतलब ये सब समझ आ
जो न्यू आएगा ऐसे ही कहेगा कि जैसे ही बोल देगा, ये तो सब जानते हैं, जैसे कहेगा जानते हैं, उसकी कहानी खत्म। और सामने वाला तो ऐसा क्वेश्चन मोल्ड करके देगा, वो बनने नहीं देगा। देखो कन्वर्जन में कैसे हट, तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। ऐसे कॉन्फिडेंस वाले 90% मिलेंगे, वो करेंगे ही नहीं। वो तीन चार क्लास के बाद पता चलेगा क्या क्या। अब एरोमेटिक जब इसीलिए एरोमेटिक भी डाल दिया है, चलो ट्राई तो करना। सबसे रिक्वेस्ट है जितना होमवर्क दे जरूर करो। जो न्यू स्टूडेंट हर फैमिली में चार चार स्ट्रक्चर करो। अब आइसो नियो वाला, सॉरी टर्शियरी सेकेंडरी तो समझ में आ गया, अब तो ये बना हुआ है स्ट्रक्चर, कहीं कुछ भी डाल दो। ये अपने इंप्रूवमेंट के लिए चार्ट बार बार नहीं देखने देंगे, हम तो क्लास में नहीं देखने देंगे, इसीलिए बोले हैं नोट्स बुक बना के घर पे रख देना, क्लास में नहीं लाना है। क्लास में तो हम हैं ही, घर पे कोई हेल्प नहीं करेगा तो चार्ट बुक की जरूरत पड़ेगी, उसके लिए बनवा रहे हैं। ठीक है, और किसी को कोई डाउट है बोलो जी, तुम्हारा क्या प्रॉब्लम है? नेमिंग है ठीक कि नहीं? उधर बोलो जी। हाँ हाँ, टर्शियरी सेकेंडरी आइसो भी करा दे क्या? नहीं अभी छोड़ देते हैं, नेक्स्ट क्लास में आइसो नहीं डाल क्या? अच्छा देख, नहीं कहोगे तो आइसो नहीं होगी, लेकिन डालेंगे जैसे तब तुम तो एक्साइटेड हो जाओगे, करेंगे तो और थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाएगा। देखो बेटा, केवल इसमें दिमाग लगाना है, लिखना है, ये चीज समझ के करना। अपने आप इस बैच में देख रहे हो पाँच छह लेवल हो चुका है, क्यों छह लेवल हुआ तुम एक्सप्लेन करो। छह लेवल क्यों हुआ नहीं पता चला, क्यों हुआ?
ये सबका प्रैक्टिस लेवल लिखने को अलग।
हाँ राइट, देखो कितना अच्छा जवाब दी। सबका प्रैक्टिस लेवल अलग अलग है, कुछ इसमें झूठ भी बोल रहे हैं जो नहीं बोल पा रही हो, बिना किए सर कर लिया, कुछ पिक्चर देख के आ गए। तो अगर आईआईटी बैच, कौन कौन इसमें आईआईटी के वाले हैं जरा ये भी हाथ उठा दो। ठीक, हाँ आईआईटी, अच्छा आईआईटी वाले स्टूडेंट कौन कौन है? अच्छा तब तो यार पेन ज्यादा चलाना है, मेडिकल वाले तो कम चलाएँगे तो काम चल जाए।
अच्छा एडी वाले समझ में आ रहा है कि कंसेप्चुअल टॉपिक्स हो रहा है? हाँ। कितना सपोर्ट याद करने वाला सही है। किसी को कुछ।